तो पिछले एपिसोड में हमने देखा था कि फेंगयुआन अपने गु को रिफाइन कर लेता है और अपने फर्स्ट प्लेस के रिवॉर्ड को लेने के लिए वो एकेडमी एल्डर के पास आता है, लेकिन एकेडमी एल्डर अंधेरे में उसके चेहरे को नहीं देख पाते हैं और उसे फेंगजोंग समझकर उसकी तारीफें करने लगते हैं। तभी फेंगयुआन सामने आता है और उन्हें बताता है कि वो फेंगयुआन है। इस एपिसोड की स्टार्टिंग में दिखाया जाता है कि एकेडमी एल्डर इससे बहुत हैरान हो जाते हैं और कहते हैं, क्या तुम गो फेंगयुआन हो, यानी तुम फर्स्ट प्लेस पर आए हो? फेंगयुआन कहता है, हाँ शायद, मुझे लगता है कि इससे पहले यहाँ पर कोई नहीं आया। फेंगयुआन को यहाँ देखकर एकेडमी एल्डर के मुंह से एक भी शब्द नहीं निकलता। फिर हमें अगली सुबह का सीन दिखाया जाता है जहाँ पर फेंगसोंग भागते हुए आ रहा होता है और वो अपने फर्स्ट रिवॉर्ड को लेने के लिए एकेडमी एल्डर को बताना चाहता था कि उसने अपने गु को रिफाइन कर लिया है। साथ ही वो कहता है, मैं फर्स्ट क्लास टैलेंट हूँ, मैंने बहुत हार्ड वर्क किया है, इसीलिए मुझे कोई नहीं हरा सकता। ब्रदर और दूसरे लोग हमेशा मुझे नीचे देखते हैं, आज मैं चाहता हूँ कि सब मुझे एक नई रोशनी के साथ देखें। लेकिन जब वो एकेडमी के बाहर जाता है तो गार्ड उससे कहता है, क्या तुम गुओ फेंगजोंग हो? तुम तो अपने भाई जैसे दिखते हो। दूसरा गार्ड हंसते हुए कहता है, तुमने बहुत देर कर दी है, तुम्हारे भाई ने फर्स्ट प्लेस के रिवॉर्ड को ले लिया है। ये सुनकर उसे जोरदार झटका लगता है और वो कहता है, क्या वो उस सेमेस्टर में फर्स्ट आ गया है? फिर वो चिल्लाते हुए गार्ड से कहता है, वो सिर्फ थर्ड क्लास टैलेंट है, आप लोगों से पक्का कोई गलती हुई होगी। गार्ड कहता है, इसे खुद एल्डर ने कंफर्म किया है, हम कुछ देर में नोटिस जारी करेंगे जिसे तुम बाद में जाकर देख सकते हो। जब फेंगजोंग उस नोटिस को देखता है तो वो पूरा गुस्से में आ जाता है और चिल्लाते हुए कहता है, ये कैसे हो सकता है, उसने ये कैसे किया? अगर ये सेकंड क्लास मोबाइल और चंचंगन होते तो मैं ये मान भी लेता, लेकिन ये वही क्यों है? बल्कि मैंने उससे ज्यादा मेहनत की थी, बस वो सारी रात वाइन पी के इधर उधर घूम रहा था। क्या इस दुनिया में कोई जस्टिस है या नहीं? मुझे तो लगा कि मैं उस माउंटेन तक पहुंच चुका हूँ। दूसरी तरफ उस नोटिस के जारी होने के बाद सभी हैरान हो जाते हैं कि फेंगजोंग नहीं बल्कि फेंगयुआन फर्स्ट प्लेस पर आया है। वो सभी कहते हैं, एक फर्स्ट क्लास टैलेंट वाला थर्ड क्लास टैलेंट वाले से हार गया। और ये बात सभी फैमिलीज में भी पहुंच जाती है कि फेंगयुआन फर्स्ट प्लेस पर आया है। मो फैमिली से एल्डर चेनमो कहता है, मोबाई अभी भी अपने गु को रिफाइन कर रहा है, जिस पर उसका सर्वेंट कहता है, यंग मास्टर अपने गु को बस रिफाइन करने ही वाले हैं। ये ठीक होता अगर फेंगजोंग फर्स्ट प्लेस पर आया होता, लेकिन वो थर्ड क्लास वाला फेंगयुआन फर्स्ट प्लेस पर आया है, जिससे यंग मास्टर को एक झटका लगा है। मोबाई कहता है, हमेशा गु मास्टर को बहुत सारी मुश्किलों से गुजरना पड़ता है, अगर वो इस तरीके का एक झटका भी नहीं संभाल सकता तो वो फ्यूचर में हमारी फैमिली को लीड कैसे करेगा? कोई भी उसकी मदद करने के लिए नहीं जाएगा, उसे ये सब खुद करने दो। दूसरी तरफ हमें चीफ फैमिली का दिखाया जाता है, जहाँ पर लीचन कहता है, चंचंगन गु मास्टर की सिर्फ क्वालिटी मायने रखती है, मुझे यकीन है कि वो लकी होगा और उसके पास एक वीक गु होगा जिसे उसने जल्दी से रिफाइन करके फर्स्ट प्लेस को हासिल कर लिया है, और तुम थर्ड क्लास टैलेंट हो, इसीलिए ग्रैंडपा तुम्हारी मदद करेंगे मूनलाइट गु को सप्रेस करने के लिए। मैं अपने थर्ड रैंक के गु का यूज करूंगा ताकि तुम उसे रिफाइन कर पाओ। दूसरी तरफ फेंगजोंग का सीन दिखाया जाता है जो सदमे में हंस रहा होता है और कहता है, यहाँ तक कि उसके पास से फर्स्ट क्लास टैलेंट भी खो गया, वो अभी भी पुराना फेंगयुआन है।
फंगजोंग कहता है, ब्रदर तुम सिर्फ इंतजार करो, अगली बार मैं तुमसे आगे निकल जाऊंगा। फिर कुछ दिनों बाद मार्शल एरिना का सीन दिखाया जाता है, जहां पर सभी एक नई स्किल को सीखने के लिए आए होते हैं। एकेडमी एल्डर कहते हैं, लगभग सभी बच्चों ने मूनलाइट गू को अपना वाइटल गू चुना है। मूनलाइट गू हमारे क्लैन का सिंबल है। आज मैं सभी को सिखाऊंगा कि अपने मूनलाइट गू का यूज करके अटैक कैसे करते हैं। फिर एकेडमी एल्डर गू का यूज करके अटैक कैसे करना है ये सभी को सिखाने लगते हैं और कहते हैं कि अपने माइंड का यूज करके अपने मूनलाइट गू को कंट्रोल करो और अपने माइंड का यूज करके इसके हर एक पार्ट को हिलाने और अपने माइंड का यूज करके इसके हर एक पार्ट को हिलाने की कोशिश करो और ज्यादा समय के लिए अपने गू को हम अपनी हथेली पर रखेंगे, क्योंकि इससे गू को कंट्रोल करना आसान हो जाता है। फिर हम अपने प्राइमल एसेंस को मूनलाइट गू में डालेंगे और फिर सामने को लॉन्च करेंगे। ये कहकर वो एक स्लैश सामने लगे पुतले पर मारते हैं, जिससे उस पुतले का सर कट के अलग हो जाता है। ये देखकर सभी बच्चे एक्साइटेड हो जाते हैं और कहते हैं, क्या मैं भी ऐसा जोरदार अटैक कर पाऊंगा? जिस पर एकेडमी एल्डर कहते हैं, हाँ, अगर तुमने अच्छे तरीके से प्रैक्टिस की तो तुमको बिल्कुल ऐसा ही रिजल्ट मिलेगा और ये तुम्हारा अगला टेस्ट भी है। तीन दिनों तक तुम अपने मून ब्लेड का यूज करके रैंक वन के स्केयर क्रो गू पर अटैक करने की कोशिश करो, जिसका सबसे अच्छा रिजल्ट निकलेगा उसे रिवॉर्ड के तौर पर दस स्पिरिचुअल स्टोन दिए जाएंगे। फिर वो सभी प्रैक्टिस करने लगते हैं, लेकिन किसी का भी मूनलाइट ब्लेड लॉन्च नहीं हो रहा होता है, जिसे वो सभी अजीब तरीके से आवाज निकाल निकाल कर उस मून ब्लेड को लॉन्च करने की कोशिश कर रहे होते हैं और कहते हैं, ये तो बड़ा मुश्किल है, बू बू और इस तरीके की आवाज निकालते हुए वो मून ब्लेड को लॉन्च करने की कोशिश करते हैं। दूसरी तरफ फंगजोंग कहता है, पिछली बार तो मेरे ब्रदर का लक साथ दे गया, जिससे उसने फर्स्ट प्लेस को हासिल कर लिया, लेकिन इस बार लक के भरोसे नहीं रह सकते, तो अब जो जीतेगा वो मैं हूँ। तभी कोई अपने मून ब्लेड को लॉन्च कर देता है, जिससे उस स्केयर क्रो का सर कट के अलग हो जाता है। ये देखकर सारे बच्चे चिल्लाने लगते हैं, ये किसने किया, मून ब्लेड को लॉन्च किसने किया? ये सुनकर फेंगजोंग हैरानी से फेंगजुआन की तरफ देखता है और कहता है, नहीं, फिर से वो नहीं हो सकता। लेकिन जब फेंगजुआन का सीन दिखाया जाता है तो वो मून ब्लेड के लॉन्च करने की पोज में खड़ा होता है। सभी बच्चे चिल्लाते हुए कहते हैं, क्या ये वही है, उसने ही मून ब्लेड को लॉन्च किया है। लेकिन फेंगजुआन के पास एक डिसाइबल खड़ा होता है, जिसके पास एकेडमी एल्डर आते हैं और उससे पूछते हैं, क्या वो स्लैश तुम्हारी तरफ से लॉन्च हुआ था? जिस पर वो बच्चा कहता है, हाँ मुझे भी ऐसा लगता है। ये देखकर सभी लड़कियां पागल होती हैं और उसकी तारीफें करने लगती हैं। वहीं फेंगसोंग भी कहता है, मुझे तो पता ही था ये नहीं होगा। वहीं वो दो डिसाइबल्स अपनी अजीब तरीके से आवाज निकालकर प्रैक्टिस किए जा रहे होते हैं और जिनका टैलेंट कम होता है वो दूसरी तरफ खड़े होकर बातें कर रहे होते हैं और कहते हैं, मैं उन लोगों से जलता हूँ जिनका टैलेंट अच्छा होता है, हम तो अनलकी और पुअर एप्टीट्यूड वाले हैं, हम सभी सिर्फ उनका बैकअप ही बन सकते हैं। फेंग जुआन कहता है, मैं ऑलमोस्ट एक्सपोज होने वाला था, अभी के लिए मुझे अपनी की को लो करके रखना चाहिए। सीन चेंज होता है और जोंग याओ को दिखाया जाता है, जो एकेडमी के अंदर स्केयर क्रो को बेच रहा होता है और उन डिसाइबल से कहता है, जूनियर ब्रदर, क्या आप सभी की क्लास एंड हो गई है? क्या आप दोनों स्केयर क्रो ग्रास को खरीदना चाहते हो? आप इस स्केयर क्रो गू से अपनी प्रैक्टिस कर सकते हो, और भी कई यूज हैं इसके। वो डिसाइबल कहता है, क्या तीन स्पिरिचुअल स्टोन? मेरे टैलेंट के हिसाब से तो इसे खरीदना मेरे पैसों की बर्बादी होगी। यंग जाओ कहता है, क्या तुम अपने स्पिरिचुअल स्टोन को बचाकर न्यू ईयर की पार्टी करोगे, भिखारी कहीं के। तभी वहाँ पर फेंग जुआन आ जाता है, जो उससे दस मून आर्चिड पेंटल्स मांगता है। जोंग याओ कहता है, जूनियर ब्रदर, ये तो तुम हो, तुम जानते हो कि अपने पैसों को कैसे खर्च करना है, थोड़ा सा इंतजार करो, मैं उसे लाकर देता हूँ। फिर वो उसे दस मूनलाइट पेंटल्स दे देता है, जिसे लेकर वो खाना खाने के लिए आ जाता है। साथ ही वो बताता है, अभी के लिए मेरे पास एक और समस्या आ गई है, इन गू को खिलाने के लिए। मूनलाइट गू मून आर्चिड पेंटल्स को खाता है और liquor warm green bamboo wine को पीता है। इन दोनों गू के लिए मुझे हर दिन एक स्पिरिचुअल स्टोन खर्च करने पड़ेंगे। भले ही मुझे अगले कुछ दिनों में स्पिरिचुअल स्टोन मिले हैं, लेकिन इन गू को खिलाना और पालना बहुत मुश्किल है। अभी के लिए मेरे पास बाईस स्पिरिचुअल स्टोन है। अच्छी बात तो ये है कि मेरा चिंक्यू सिकाडा सनलाइट से दूर रहता है, नहीं तो मैं रैंक सिक्स के गू को अफोर्ड नहीं कर सकता। ऐसा लगता है कि मुझे अगले कुछ दिनों में अपने स्टेटस के लिए कुछ करना चाहिए। तभी एक सर्वेंट आता है जो फेंग युआन से कहता है, अगले दस दिनों में हमारे यहाँ एक कारवां आएगा। वो आमतौर पर बहुत सारी ग्रीन बैम्बू वाइन खरीदते हैं। मुझे लगता है कि जब वो लोग आएंगे तो हमारे पास स्टॉक खत्म हो जाएगा और ओनर जानते हैं कि आपको ग्रीन बैम्बू वाइन पीना पसंद है, इसलिए उसने मुझे भेजा है आपको ये बताने के लिए। फेंग युआन कहता है, एक ग्रीन बैम्बू वाइन का जार चार दिनों तक चलता है। अगर मैं इसके साथ किसी और वाइन को चेंज कर दूं तो मुझे बहुत सारी वाइन की जरूरत पड़ेगी, जिससे लोग मुझ पर शक करने लगेंगे। मुझे लगता है कि अब मुझे वाइन को खरीद लेना चाहिए। फिर वो उस वेटर को वाइन के पाँच हजार लाने के लिए कहता है और साथ ही उसे एकेडमी डोम में भिजवाने के लिए कहता है। फेंग युआन हंसते हुए कहता है, एक गू को पालने के लिए किसी मिसेस को पालने के बराबर है, इसके बारे में लोग गलत नहीं थे। फिर हमें अगले दिन का सीन दिखाया जाता है जहाँ पर मार्शल अरीना में फिजिकल इंस्ट्रक्टर सभी की ट्रेनिंग करा रहे होते हैं और वो सभी डिसेबल से कहते हैं, हर गु मास्टर को अपनी कल्टीवेशन की शुरुआत में सबसे पहले अपने हाथों और पैरों को ट्रेन करना चाहिए। मून ब्लेड प्राइमल एसेंस को यूज करता है, इसीलिए वो तुम्हारा लास्ट ऑप्शन होना चाहिए। आप अपनी फिजिकल बॉडी पर तब भरोसा कर सकते हैं जब आपके पास कोई प्राइमल एसेंस न बचा हो। आप सभी को ये अच्छे तरीके से याद होना चाहिए, कहीं ऐसा ना हो कि फ्यूचर में आप सभी को पछताना पड़े कि आप सभी ने मेरी बात नहीं सुनी। वहीं पर वो दो बच्चे फुल इग्नोर मारते हैं और आपस में बात करते हुए कहते हैं, अगली क्लास हमारी मून ब्लेड की है, तुम्हारी ट्रेनिंग कैसी चल रही है? जिस पर दूसरा डिसेबल कहता है, मैं अपने मून ब्लेड को लॉन्च कर सकता हूँ, लेकिन मेरा निशाना कभी ठीक जगह पर नहीं लगता। वहीं फिजिकल इंस्ट्रक्टर उन सभी को लेक्चर दिए जा रहे होते हैं और कहते हैं, अभी तुम सभी मून ब्लेड को अच्छे तरीके से यूज नहीं कर सकते, इसीलिए वो अभी के लिए प्रैक्टिकल वेपन नहीं है तुम्हारे लिए। फिर मून ब्लेड की क्लास शुरू हो जाती है, जहाँ पर एकेडमी एल्डर फाइनल रिजल्ट को देखने के लिए कॉम्पिटिशन रखते हैं और उन सभी को बताते हैं कि पांच राउंड होंगे और सभी को पिछली बार की तरह तीन अटैक करने को मिलेंगे। फिर एकेडमी एल्डर उन सभी को पॉइंट्स के बारे में बताते हैं और कहते हैं, बॉडी पर कट लगेगा तो एक पॉइंट और सीने पर दो पॉइंट, गर्दन पर तीन पॉइंट और अगर गर्दन को काट दिया तो चार पॉइंट। सबसे परफेक्ट स्कोर बारह है, जो भी सबसे ज्यादा पॉइंट लाएगा वो फर्स्ट प्लेस पर रहेगा। अगर तुम सभी समझ गए तो चलो इसे स्टार्ट करते हैं। फिर कंपटीशन स्टार्ट हो जाता है और वो सभी बच्चे जो अजीब तरीके से आवाज निकाल कर अपनी प्रैक्टिस कर रहे थे वो अपनी स्लैशेस को लॉन्च करते हैं, लेकिन उनका कोई भी स्लैश अपने निशाने पर नहीं लगता और वो अपनी वही अजीब आवाजें निकाल रहे होते हैं, जिससे एकेडमी एल्डर बहुत गुस्सा हो जाते हैं और चिल्लाते हुए उनसे कहते हैं, तुम्हारा निशाना इतना खराब कैसे है, क्या यही प्रैक्टिस की है तुम लोगों ने? फिर अगला नंबर गुमोबाई और चेनचेंगन का आता है और वो दोनों अपना मून ब्लेड लॉन्च करने के लिए खड़े हो जाते हैं, जिन्हें देखकर डिसेबल चिल्लाते हुए कहते हैं, अब दो क्लास अब दोनों सेकंड क्लास के बीच फाइट देखने में मजा आएगा। मोबाई कहता है, मैं तुमसे हारूंगा नहीं, जिस पर चेनचेंगन कहता है डिट्टो, यानी मैं भी नहीं हारूंगा। फिर वो दोनों अपने टारगेट को हिट करते हैं, जिसमें मोबाई को पांच अंक और चेनचेंगन को छह अंक मिलते हैं। चेनचेंगन हंसते हुए मोबाई से कहता है मुझे जिताने के लिए धन्यवाद, जिस पर मोबाई कहता है तुम लकी थे बास्टर्ड। चेनचेंगन कहता है असली खतरा तो वो फेंगजोंग है, चलो देखते हैं कि आगे क्या होता है। फिर अगले ग्रुप की बारी फेंगजोंग की होती है, जिन्हें देखकर कुछ बच्चे एक्साइटेड होते हैं और कुछ बच्चे कहते हैं उसका फर्स्ट क्लास टैलेंट कुछ खास नहीं है। फेंगजोंग कहता है ब्रदर मैं तुम्हें पक्का सरपास कर दूंगा। ये कहकर वो अपनी स्लैश को लॉन्च करता है और वो तभी सामने देखकर हैरान हो जाता है और कहता है क्या मैंने मिस कर दिया, धत्तेरी की। और सामने देखकर सभी बच्चे भी हैरान होते हैं। वो मून ब्लेड सीधा जाके स्केयरक्रो की गर्दन पे लगता है, जिसे देखकर सभी उसकी तारीफें करने लगते हैं और कहते हैं फर्स्ट क्लास टैलेंट से यही उम्मीद की जा सकती है। वहीं एकेडमी एल्डर भी उसकी तारीफ करते हैं और कहते हैं ये इतना बुरा भी नहीं था, तुम्हारा निशाना तो बिल्कुल एक्यूरेट है। वहीं दूसरी तरफ फेंगजोंग घबराया होता है और कहता है अब मुझे बस अपने दो मून ब्लेड को लॉन्च करना है। फिर वो एक एक करके अपने मून ब्लेड को लॉन्च करता है, जो चेस्ट और शोल्डर के पास जाके लगती है, जिससे उसे सेवन पॉइंट मिलते हैं, जो अब तक का सबसे ज्यादा स्कोर था। जिसे देखकर वो बच्चे कहते हैं अभी तक किसी ने गर्दन को नहीं काटा है, मुझे लगता है कि फेंगजोंग को ही फर्स्ट प्लेस मिलेगा। जिस पर दूसरा डिसेबल कहता है लेकिन सबसे अच्छा स्कोर नाइन पॉइंट्स होता है। तभी फेंगजुआन की बारी आ जाती है, जिसके ग्रुप में सिर्फ वही अकेला होता है, जिसे देखकर वो बड़े दांत वाले डिसेबल्स उसका मजाक उड़ाने लगते हैं और हंसते हुए कहते हैं अगर ये फर्स्ट प्लेस पर आ गया तो मैं गंदगी खा लूंगा। जिस पर वो दूसरा डिसेबल कहता है ऐसा मत कहो, वो हमारे क्लैन का जीनियस है, सबसे बेस्ट, एक थर्ड क्लास टैलेंट। और वो इसी तरीके से मजाक उड़ा के हंस रहे होते हैं। फिर फेंगजुआन अपने ब्लेड को लॉन्च करता है, जिसकी स्पीड बहुत ज्यादा होती है। फेंगजोंग कहता है ब्रदर चलो दिखाओ कि तुम क्या कर सकते हो। एकेडमी एल्डर कहते हैं फेंगजुआन चलो देखते हैं कि तुम्हारा फर्स्ट आना तुक्का था या फिर कुछ और। सभी की नजरें उस स्लैश पर होती हैं, लेकिन वो स्लैश स्केयरक्रो को लगने की बजाय साइड में पत्तियों को काटते हुए निकल जाती हैं, जिसे देखकर वो बड़े दांत वाले बच्चे अजीब अजीब सी शक्लें बना के उसे चिढ़ाने लगते हैं और कहते हैं वो देखो उसका निशाना तो सबसे हटकर है, कचड़ा तो हमेशा कचड़ा ही रहता है। एकेडमी एल्डर कहते हैं मुझे तो पहले से ही उम्मीद नहीं थी, तो ये सब एक लक का काम था। फेंगजोंग हंस रहा होता है और मन ही मन चिल्लाते हुए कहता है मैंने जीत लिया, मैंने उसे हरा दिया, तुम्हारे पास बस दो स्ट्राइक बची है, अब तुम कैसे जीत सकते हो? अगर अभी के लिए तुम्हारा लक वापस भी आ जाता है तो तुम ज्यादा से ज्यादा छह पॉइंट पा सकते हो, तुम कैसे ही उसका सर दो बार काट सकते हो। चलो दिखाओ कि अब तुम क्या कर सकते हो, क्या तुम्हारा फ्यूचर सच में ब्राइट है या फिर तुम यहाँ पर बच्चों को धोखा दे रहे हो। अब गिव अप कर दो, तुम्हारे पास कोई मौका नहीं है, इस समय तो तुम्हें हेवन गॉड भी नहीं बचा सकते। फिर फेंगजुआन अपने ब्लेड को लॉन्च करता है। फेंगजोंग कहता है अभी भी हार नहीं मान रहे हो, चलो देखते हैं कि तुम क्या कर सकते हो, चलो अब मुझे अपनी हार दिखाओ। इस टेस्ट के बाद मैं तुम्हारे फर्स्ट प्लेस को ले लूंगा और नंबर वन जीनियस बन जाऊंगा, हर कोई मुझे एक्नॉलेज करेगा, मुझ पर कोई दोबारा हंसेगा नहीं। लेकिन तभी पीछे से उसका दूसरा ब्लेड भी आ जाता है, जिसे देखकर वो सभी बच्चे चिल्लाने लगते हैं, जो सीधा जाके स्केयरक्रो की गर्दन में लगते हैं और उसकी गर्दन दूर जाके गिरती है। ये देखकर वो सभी बच्चे चिल्लाना शुरू कर देते हैं और कहते हैं, उसे तो आठ पॉइंट मिले हैं और उसने पूरी गर्दन को ही काट दिया। ये अब तक का सबसे हाई स्कोर है, ये उसने कैसे किया? और उसके अटैक की स्पीड भी बहुत तेज थी। वहीं ये देखकर फैंगजोंग सदमे में चला जाता है और चिल्लाते हुए कहता है, क्या मैं हार गया? ये नहीं हो सकता, वो तो सिर्फ थर्ड क्लास टैलेंट है, वो मुझसे बेहतर कैसे हो सकता है? उसने तो पूरी गर्दन ही काट दी, ये उसका लक है, वो लकी है, मैं इसे नहीं मानूंगा, मैं दोबारा रीमैच करूंगा। फिर वो एकेडमी एल्डर से चिल्लाते हुए कहता है, ये सही नहीं है, उसने चीटिंग की है, उसने इसे एक बार में नहीं काटा है तो उसे आठ पॉइंट क्यों मिले हैं? ज्यादा से ज्यादा उसे सात पॉइंट मिलने चाहिए, मैं रीमैच करना चाहता हूँ। एकेडमी एल्डर उसे चिल्लाते देखकर सोच में पड़ जाते हैं और कहते हैं, उसे क्या हो गया है, वो इतनी छोटी सी बात पे इतना ओवर रिएक्ट क्यों कर रहा है? वो हमारे क्लैन का फ्यूचर है, मैं उसे भड़कने नहीं दे सकता। फिर एकेडमी एल्डर उसे दिखाते हैं कि उसके दोनों स्लैशेस एक बार में लगे हैं, इसीलिए उसके आठ पॉइंट बनते हैं। पॉइंट्स देने में कोई भी गलती नहीं हुई है, जिसे सुनकर फेंगजोंग कहता है, वो इस टेस्ट में भी फर्स्ट प्लेस पर आया है। फिर वो वहीं पर घुटने पर बैठ जाता है और मन ही मन चिल्लाते हुए कहता है, फेंग युआन, हर बार तुम मेरे रास्ते में क्यों आ रहे हो? जिसे देखकर फेंग युआन कहता है, क्या अगली एक्सप्रेशन है मेरे मूर्ख छोटे भाई। फिर फेंग युआन वहां से जाने लगता है और मन ही मन कहता है, जेलसी और हेट, इसी वजह से तुमने मुझे मेरे पिछले लाइफ में सप्रेस कर दिया था और इसी तरीके से फेस एक्सप्रेशन बना रहे थे। और वो हंसते हुए वहां से चला जाता है, जिसे देखकर फेंगयुआन उसके ऊपर खूब गुस्सा करता है। फिर दोपहर में एकेडमी एल्डर फेंगयुआन को रिवॉर्ड और allowance देते हैं, यानी रिवॉर्ड के साथ एक्स्ट्रा मनी। एकेडमी एल्डर कहते हैं, बहुत अच्छा किया, ऐसे ही करते रहो। और ये देखकर वो सभी डिसेबल जल रहे होते हैं। फिर अगले दिन का सीन दिखाया जाता है जहाँ पर एकेडमी एल्डर सभी को कल्टीवेशन के बारे में बता रहे होते हैं और उनसे कहते हैं, तुम सभी की कल्टीवेशन जितनी ज्यादा होगी तुम्हारा प्राइमल एसेंस उतना ही कंडेंस होता रहेगा। रैंक वन गु मास्टर के पास ग्रीन कॉपर प्राइमल एसेंस होता है, रैंक टू गु मास्टर के पास आयरन रेड प्राइमल एसेंस होता है और रैंक थ्री गु मास्टर के पास व्हाइट सिल्वर प्राइमल एसेंस होता है। हर बार जब आप अपने प्राइमल एसेंस को राइज करवाएंगे तब आपके प्राइमल एसेंस की पावर पिछले से दस गुना ज्यादा होगी। जो भी मिडिल स्टेज में सबसे पहले पहुंचेगा उसे तीस स्पिरिचुअल स्टोन दिए जाएंगे। साथ ही तुम्हारे परफॉर्मेंस से एक क्लास लीडर और दो वाइस लीडर चुने जाएंगे जिन्हें एक्स्ट्रा मनी मिलेगी। फेंगजोंग कहता है, एल्डर सही कह रहे थे, मुझे अपने इमोशन को अपने ऊपर हावी नहीं होने देना चाहिए। इससे कोई फर्क नहीं पड़ता कि मैं कौन सा मेथड यूज करता हूँ, बस मुझे उसे फेयर तरीके से हराना चाहिए। ब्रदर, मैं तुमसे अपनी रिस्पेक्ट करवाऊंगा। फिर एकेडमी एल्डर क्लास को वहीं पर खत्म कर देते हैं, जिससे सभी बच्चे बाहर जाने लगते हैं। मोबाई कहता है, फेंग युआन कहाँ है, वो इतनी जल्दी कैसे चला गया? जिस पर चेन चिंगन कहता है, मुझे लगता है कि वो इसलिए चला गया क्योंकि वो अपने डॉग लक पर शर्मिंदा है। मोबाई कहता है, एक बार लक हो सकता है, दो बार लक हो सकता है, लेकिन तीसरी बार लक नहीं काम करता। इस बार का एग्जाम तुम्हारे एप्टीट्यूड से पता चलेगा। इस बार देखेंगे कि तुम फर्स्ट प्लेस पर कैसे आते हो। फिर हमें फेंग युआन का सीन दिखाया जाता है जो गेट पर खड़ा होता है और कहता है, ये फर्स्ट प्लेस तो सिर्फ पोजीशन है और इसमें ही ये सब जंगली बन जाते हैं। कैसे मूर्ख और गर्म खून वाले हैं सब। वो सभी नहीं जानते कि एकेडमी वाले उन्हें पोजीशन इसलिए देते हैं क्योंकि वो उनकी मदद कर सकें। तभी वो दोनों डिसेबल आ जाते हैं जिनका नाम मिंग और जाओलियो होता है। जाओलियो कहता है, वो तो गेट पर खड़ा है, जिस पर मिंग कहता है, उसकी परवाह मत करो, वो शायद किसी का इंतजार कर रहा है, चलो चलते हैं। ये कहकर वो दोनों वहां से जाने लगते हैं। जब वो फेंगयुआन के पास से गुजरते हैं तब मिंग कहता है, जब मैं इसका इस तरीके का लापरवाही वाला चेहरा देखता हूँ तो मुझे बड़ा गुस्सा आता है। वो सिर्फ एक थर्ड क्लास टैलेंट है जिसका दोबारा से लक काम कर गया, जिससे उसे लगता है कि वो भी एक जीनियस है। जाओलियो फेंगजुआन को चढ़ाने लगता है और उससे कहता है फेंगजोंग एक कचड़ा है जो फर्स्ट टैलेंट होने के बाद भी एक थर्ड क्लास टैलेंट वाले से हार गया। वहीं फेंगजुआन अपना हिसाब लगा रहा होता है और कहता है सभी को रिसोर्सेज चाहिए होते हैं और हर गु मास्टर को रिसोर्सेज चाहिए होते हैं ताकि वो अपनी कल्टीवेशन को आगे बढ़ा सके। तभी मिंग कहता है बिना पेरेंट्स के बच्चे कभी सक्सेस नहीं हो सकते। फेंगयुआन अपनी बात को पूरा करता है और कहता है और वो रिसोर्सेज हैं स्पिरिचुअल स्टोन। ये कहकर वो एक पंच मिंग के मुंह पर दे मारता है। मिंग कहता है तुमने मेरा हैंडसम फेस तोड़ दिया। ये कहकर वो चिल्लाने लगता है। जाओ लियो कहता है तुम ये क्या कर रहे हो, क्या तुम हमें पीटना चाहते हो? फेंगयुआन उन दोनों के सामने आके खड़ा हो जाता है और उन दोनों से कहता है मैं ज्यादा देर तक तुम्हारा चेहरा नहीं देखना चाहता, अगर तुम दोनों इस गेट से बाहर जाना चाहते हो तो मुझे एक स्पिरिचुअल स्टोन दो। जिसके बाद ये बात पूरी एकेडमी में फैल जाती है कि फेंगयुआन सभी बच्चों को लूट रहा है। ये सुनकर एक डिसेबल अपनी गैंग को लेकर फेंगयुआन के पास आता है और उससे कहता है क्या तुम सभी को लूट रहे हो, ये करने की तुम्हारी हिम्मत कहाँ से आई? मैं गुओ क्लैन का थर्ड बॉस हूँ जो तुम्हें रोकेगा। फेंगयुआन उसकी पूरी बात को बिना सुने उसके गोटे चटका देता है और उसके अंडों का ऑमलेट बना देता है, जिससे वो वहीं पर गिरकर जोर जोर से चिल्लाने लगता है। वो सभी गैंग मेंबर्स कहते हैं तुम सच में मरना चाहते हो, चलो सभी लोग और उसे मारो। ये कहकर वो तेजी से फेंगयुआन की तरफ बढ़ते हैं, जिसे देखकर फेंगयुआन मुस्कुराता है और वो भी उनकी तरफ स्पीड के साथ बढ़ता है। दूसरी तरफ एक डिसेबल फेंगयुआन के पास आता है और उसे बताता है कि बाहर फाइट चल रही है, फेंगयुआन ने कहा है कि वो सभी को पीटेगा, जिसे सुनकर मोबाई हैरान हो जाता है और वो देखने के लिए उसके साथ आने लगता है। दूसरी तरफ फेंगयुआन एक एक करके सभी को पीटे जा रहा है। चारों तरफ से उसकी तरफ बंदे आ रहे होते हैं और वो उन्हें पीट पीट कर दूर फेंके जा रहा होता है। तभी उनमें से एक बंदा फुल जोश में चिल्लाते हुए फेंगयुआन की तरफ बढ़ता है, लेकिन फेंगयुआन उसे एक जोरदार किक दे के दूर फेंक देता है। तभी वहां पर मोबाई आ जाता है और ये सब देख कर कहता है ये क्या चल रहा है, जिस पर एक डिसेबल उसे बताता है कि फेंगयुआन चाहता है कि सभी उसे स्पिरिचुअल स्टोन दे। फिर फेंगयुआन मोबाई की तरफ इशारा करता है और उससे कहता है सभी लोग मुझे स्पिरिचुअल स्टोन देंगे, नहीं तुम्हारा अंजाम भी वैसा होगा जैसा इन सब का हुआ है। ये सुनकर मोबाई और भी गुस्सा हो जाता है और चिल्लाते हुए उससे कहता है तुम बाहर में जाओ, तुम्हें क्या लगता है तुम मुझे हरा सकते हो? एक थर्ड क्लास वाला कचरा एक सेकंड क्लास वाले को हराएगा। मैं तब से मार्शल आर्ट कर रहा हूँ जब मैं छोटा था, हमारे बीच कोई मैच नहीं है। ये कहकर वो फेंगयुआन के ऊपर हमला कर देता है, जिसे फेंगयुआन पलक झपकते हुए उसके सामने आ जाता है और अपनी दो उंगलियों से अटैक करके उसे दूर झटक देता है, जिसे देखकर वो बच्चे डिसाइपल्स हैरान हो जाते हैं। जिसे देखकर फेंगयुआन कहता है तुम सभी चिंता मत करो, तुम्हारी भी बारी आ गई है। ये कहकर वो उन सभी को भी पीट देता है। ये देखकर वहाँ खड़ी दो लड़कियां कहती हैं ये तो बहुत क्रूर है, वो सभी अभी जिंदा हैं। फेंगयुआन उन्हें पीटने के बाद उनके बीच खड़ा होता है और सभी से कहता है मैं फिर से पूछ रहा हूँ, सरेंडर करोगे या नहीं? फिर हमें एकेडमी एल्डर का सीन दिखाया जाता है, जिनके पास एक गार्ड आता है और उन्हें बताता है कि फेंगयुआन सभी को मार मार कर उन्हें लूट रहा है। एकेडमी एल्डर कहते हैं मुझे पता है, ऐसा लगता है कि उसने पूरे अपने क्लासमेट्स को ही पीट दिया है, उसके पास अमेजिंग फाइटिंग एक्सपीरियंस है। गार्ड चीफ कहता है मास्टर आप उसे रोकेंगे नहीं? एकेडमी एल्डर कहते हैं उन्हें रोकूं, लेकिन क्यों? सो तो अभी अभी शुरू हुआ है, मैं तो क्लाइमैक्स का इंतजार कर रहा हूँ। वहीं फेंगयुआन के सामने एक डिसेबल खड़ा होता है जो उससे कहता है मैं मरते दम तक तुमसे फाइट करूंगा। ये सुनकर फेंगयुआन उसकी गर्दन पर मारता है और उसे बेहोश कर देता है। फिर फेंगयुआन सामने खड़ी लड़कियों की तरफ बढ़ने लगता है, जिसे देखकर वो लड़कियां घबरा जाती हैं।
और फेंगयुआन से कहती हैं, मेरे पास मत आना वरना मैं मून ब्लेड का यूज करके तुम्हें काट के रख दूंगी। जिस पर फेंगयुआन उन दोनों को एकेडमी रूल के बारे में याद दिलाता है और उनसे कहता है, क्या तुम दोनों भूल चुकी हो कि एकेडमी में फाइट के लिए मून ब्लेड का यूज नहीं कर सकते। ये सुनकर वो दोनों लड़कियां एक दूसरे का मुंह देखने लगती हैं। तभी फेंगयुआन उनके सामने आ जाता है और उन दोनों को गर्दन पे मार के उन्हें साइड कर देता है, जिसे देखकर वो सामने खड़ी लड़की डर जाती है और अपने घुटने पर आ जाती है और फेंगयुआन से कहती है, प्लीज मुझे जाने दो। फेंगयुआन कहता है, मुझे एक स्पिरिचुअल स्टोन दे दो। वो लड़की अपने सारे स्पिरिचुअल स्टोन सामने कर देती है और कहती है, मैं अपना सब कुछ तुम्हें दे दूंगी, बस मुझे मत मारना। तभी फेंगयुआन तेजी से अपना हाथ बढ़ाता है, जिससे वो लड़की अपनी आंखें बंद कर लेती है और फेंगयुआन उन स्पिरिचुअल स्टोन में से सिर्फ एक स्पिरिचुअल स्टोन को उठाता है और उस लड़की से कहता है, मैंने कहा सिर्फ एक स्पिरिचुअल स्टोन, अब तुम जा सकती हो। दूसरी तरफ वो चीफ गार्ड कहता है, एल्डर मास्टर क्या वो बहुत एरोगेंट नहीं बन रहा है? उसकी हिम्मत तो देखो, वो हमारी नजरों के सामने सबको लूट रहा है। अगर आप एक आदेश देते हैं तो हम इस मैटर को संभाल लेंगे। एकेडमी एल्डर कहते हैं, कोई जरूरत नहीं है, सब कुछ हमारे कंट्रोल में है, कुछ भी सीरियस नहीं होगा। इसकी वजह से डिसाइपल्स को ग्रो करने में हेल्प मिलेगी। ये बच्चा नेचुरल बॉर्न फाइटर है, यानी पैदाइशी फाइटर, लेकिन ये अफसोस की बात है कि वो केवल थर्ड क्लास टैलेंट है। वहीं फेंगयुआन चेनचंगन को भी उठा के पटक देता है। चीफ गार्ड कहता है, लेकिन वो बहुत एरोगेंसली काम कर रहा है, वो हमें अपनी आंखों से देखता तक नहीं। एकेडमी एल्डर गुस्से में आ जाते हैं और उससे कहते हैं, तो तुम्हें उसकी आंखों के सामने आना है, तुम्हारा सरनेम गुओ नहीं है ना, तो तुम्हें क्या लगता है कि तुम कौन हो? तुम एक लकी सर्वेंट गार्ड चीफ हो जिसे यह सब कुछ लक की वजह से मिला है। ये मत भूलो कि तुम एक सर्वेंट के अलावा कुछ भी नहीं हो। वो बच्चे जिनके सरनेम गुओ हैं वो तुम्हारे मास्टर हैं। एक सर्वेंट को अपने मास्टर के सामने राय देने की हिम्मत कैसे हुई? वो चीफ गार्ड अपना सर झुका के माफी मांगने लगता है और कहता है, ऐसा करने की इस सर्वेंट की हिम्मत नहीं है। एकेडमी एल्डर कहते हैं, तो चलो अपनी पोजीशन को अब भूल जाओ, आधे महीने में हम दूसरा चीफ चुन लेंगे। ये सुनकर वो दोनों गार्ड उस पोजीशन को पाने के लिए शैतानी हंसी हंसने लगते हैं और कहते हैं, अगर मैं चीफ गार्ड बन गया तो मैं ग्लोरी हाउस में आ जा सकता हूँ और सभी लोग मेरी रिस्पेक्ट करेंगे। एकेडमी एल्डर कहते हैं, तुम अभी भी वहाँ क्या कर रहे हो, जल्दी करो और दफा हो जाओ। जिससे वो गार्ड चला जाता है। एकेडमी एल्डर अपने मन में कहते हैं, एक सर्वेंट हमेशा कुत्ते की तरह होता है, कभी कभी उन्हें पीट देना चाहिए। देखो मैं नहीं कह रहा अपने कुत्तों को पीटो, ये इसमें लिखा है। एक हाथ में छड़ी और दूसरे हाथ में गाजर, यही सीक्रेट तरीका है ग्रो करने का। तभी वहाँ पर फेंगसोंग अपने ग्रुप के साथ आ जाता है और वो ये सब देखकर हैरान होता है और फेंगयुआन से कहता है, ब्रदर आप ये सब कैसे कर सकते हैं, ये सब हमारे क्लासमेट हैं। फेंगयुआन कहता है, अगर तुम सभी जाना चाहते हो तो मुझे एक स्पिरिचुअल स्टोन दो, वरना तुम सबका भी हाल यही होगा। फेंगजोंग कहता है, क्या आप मुझसे भी स्पिरिचुअल स्टोन लेंगे? फेंगयुआन कहता है, मेरे छोटे प्यारे भाई, बेशक तुमको नहीं देना है। ये सुनकर फेंगयुआन उसका धन्यवाद करता है और वहाँ से जाने लगता है, जिसे देखकर वो डिसाइपल्स कहते हैं, काश मेरा भी उसके जैसा एक भाई होता। जब फेंगजोंग फेंगयुआन की साइड से गुजरने लगता है तब फेंगयुआन अपनी बात को पूरी करता है और कहता है, तो तुम्हारा भी हाल यही होगा। तो फेंगयुआन की पूरी बात ये थी बेशक तुम्हें नहीं देना है तो तुम्हारा हाल भी यही होगा।
फैंगजोंग हैरानी से अपना सिर पीछे घुमाता है, जहां फैंगजुआन अपने हाथों से उसके ऊपर अटैक कर रहा होता है और तभी वो अपना हाथ उसके सामने ला के रोक देता है और उससे कहता है, क्या मुझे अपने आप को दोबारा दोहराना होगा? ये सुनकर फैंगजोंग गुस्सा हो जाता है और पीछे खड़े डिसाइबल्स कहते हैं, वो तो अपने भाई को भी नहीं जाने दे रहा, बहुत शातिर है वो। फैंगजोंग कहता है, हम उसे हरा नहीं सकते, एक बुद्धिमान आदमी तब लड़ाई नहीं करता जब हालात उसके खिलाफ हों। हम यहाँ से निकलने के बाद बात करेंगे। फिर वो सभी एक एक स्पिरिचुअल स्टोन फैंगजुआन को देते हैं और उससे कहते हैं, ये तो बस एक स्पिरिचुअल स्टोन की बात है, जब हम तुम्हारे बारे में एल्डर को बताएंगे तो तुम्हारा काम हो जाएगा। ये कहकर वो सभी वहाँ से जाने लगते हैं। तभी फैंगजुआन उन सबको पीछे से रुकने के लिए कहता है। फैंगजोंग कहता है, क्या आप अपनी बातों से पीछे हट जाएंगे? फैंगजुआन कहता है, तुम सबको क्या लगता है, क्या मैं नीचे झुककर इन सबकी बॉडी से स्पिरिचुअल स्टोन निकालूंगा? चलो नीचे बैठकर इन सबकी बॉडी से स्पिरिचुअल स्टोन निकालो। ये सुनकर वो सभी कुछ भी नहीं बोल पाते। जिसके बाद फैंगयुआन इनमें आकर बीस ग्रीन बैम्बू वाइन के जार खरीदता है। फैंगयुआन कहता है, मेरी क्लास में कुल सत्तावन लोग हैं, जिनमें में से छप्पन लोगों ने मुझे स्पिरिचुअल स्टोन दिए हैं और मेरे रिवॉर्ड के साथ मेरे पास उन्यासी स्पिरिचुअल स्टोन है, जिनमें से मैं आधे पहले ही खर्च कर चुका हूं और ये स्पिरिचुअल स्टोन भी लंबे समय तक नहीं चलेंगे। फ्यूचर में मुझे अभी से ज्यादा स्पिरिचुअल स्टोन की जरूरत पड़ेगी। ऐसा लगता है कि मुझे रोज लूटपाट शुरू कर देनी चाहिए। और ये बात भी पूरी फैमिली में फैल जाती है कि फैंगयुआन सभी बच्चों को लूट रहा है। जहाँ पर अंकल फैंगजोंग से कहते हैं, मुझे नहीं पता था कि फैंगयुआन इतना बेशरम होगा, उसने अपने भाई को भी नहीं जाने दिया, लेकिन चलो कोई बात नहीं, ये सिर्फ एक स्पिरिचुअल स्टोन की बात है, अकाउंटेंट के कमरे में जाके दूसरा ले लो। फैंगजोंग कहता है, ठीक है फादर। फिर फैंगजोंग वहां से चला जाता है। आंटी अंकल से कहती हैं, हस्बैंड ये तो हमारे लिए अच्छा है, जल्द ही फैंगयुआन बाहर निकाल दिया जाएगा। जिस पर अंकल उससे कहते हैं, मुझे नहीं लगता कि उसे सजा मिलेगी, ये दुनिया खतरों से भरी है और हमें उसके जैसे लोग की सबसे ज्यादा जरूरत है, इसीलिए जब तक किसी को बड़ी इंजरी नहीं आ जाती तब तक वो एकेडमी में इसी तरह फाइट को इंकरेज करते रहेंगे। और ये सिर्फ एक स्पिरिचुअल स्टोन की ही बात है, डिसाइबल इसे सहन कर सकते हैं, अगर वो इससे ज्यादा लेता है तो शायद एल्डर इसके बारे में कुछ करें। आंटी कहती हैं, क्या इतने स्पिरिचुअल स्टोन चुराने के बाद भी उसके साथ कुछ नहीं होगा? वो स्पिरिचुअल स्टोन उसके कल्टीवेशन में मदद करेंगे। हस्बैंड आपको इसके बारे में कुछ सोचना पड़ेगा। अंकल कहते हैं, अब मैं उसे लूट तो नहीं सकता, तो हम फैंगजोंग को उससे वापस से फाइट करने के लिए इंकरेज करेंगे। दूसरी तरफ चीफ फैमिली का दिखाया जाता है, जहाँ पर चिलैन चनचेंगन से यही कह रहे होते हैं कि ग्रैंडफादर आपकी मदद नहीं कर सकते, अगर मैंने तुम्हारी मदद की तो एल्डर्स तुमको कमजोर समझेंगे, जिससे उनका विश्वास चीफ फैमिली से उठ जाएगा। और ये तो फैमिली के लिए ही है, इसलिए कोई भी फैमिली वाला किसी भी डिसेबल की मदद नहीं करेगा। हमारी फैमिली को एक ग्रेट सक्सेसर की जरूरत है, अगर हमारे पास पावर है तो ही हम अपने क्लैन में सत्ता बनाए रख सकते हैं। और यही वजह है कि ग्रैंडपा ने तुम्हें थर्ड क्लास से सेकंड क्लास दिखाया है, बिना अपनी पोजीशन की परवाह किए हुए। क्या तुम अब सारी बातें समझ गए? जिस पर चनचेंगन कहता है, हाँ मैं समझ गया। दूसरी तरफ फैंगजोंग सोच रहा होता है कि जब एल्डर्स फैंगजोंग को बाहर निकालेंगे तब वो उसकी मदद करेगा या नहीं। तभी उसके अंदर से आवाज आती है, वो लुटेरा है, उसने तुम्हें लूटा है, इसलिए उसे सजा मिलनी ही चाहिए। ये सुनकर फैंगजोंग गुस्से में आ जाता है और कहता है, लेकिन उससे मेरा खून का रिश्ता है, अगर मैं उसे एक्सेप्ट भी नहीं करता हूँ तो भी मुझे उसके लिए दया की भीख मांगनी पड़ेगी।
वरना लोग मेरे बारे में क्या सोचेंगे। फिर तीन दिन बाद मार्शल एरिना का सीन दिखाया जाता है, जहाँ पर एक डिसेबल चंचंगन से कहता है, मेरे पेरेंट्स ने कहा है कि वो मेरी मदद नहीं कर सकते, अगर वो मेरी मदद करते हैं तो वो रूल्स को तोड़ेंगे, रूल्स बाहर में जाएं। तभी फिजिकल इंस्ट्रक्टर आ जाते हैं और उन सबको इतना ट्रेनिंग करते हुए देखकर हंसने लगते हैं और उन सभी से कहते हैं, बहुत अच्छा बहुत अच्छा, तुम लोग अपने हाथों और पैरों को यूज करने की इंपॉर्टेंस को समझ गए हो, उस बच्चे की तरह नहीं जो आलसी सांप की तरह लेटा है। तभी एकेडमी एल्डर आ जाते हैं जो हंसते हुए उससे कहते हैं, यही आलसी है जो इन सब की वजह है। फिर चार दिन बाद का सीन दिखाया जाता है जहाँ पर फेंगयुआन फिर से गेट पर खड़ा होता है, जिसे देखकर सभी बच्चे चिल्लाने लगते हैं और उससे कहते हैं, फेंगयुआन क्या एक बार काफी नहीं था जो तुम हम सबको वापस से लूटना चाहते हो? इस बार हम लोग तुमसे हारेंगे नहीं, बस थोड़ा सा इंतजार करो। फेंगयुआन कहता है, एक पर्सन के लिए एक स्पिरिचुअल स्टोन, वरना अंजाम भुगतने के लिए तैयार रहना। तभी वहाँ पर मोबाई आ जाता है जो चिल्लाते हुए फेंगयुआन से कहता है, फेंगयुआन तुम हम सभी को नीचा दिखाते हो, ये बहुत ज्यादा हो रहा है, अब मैं तुमको चैलेंज करता हूँ। पीछे से सभी चिल्लाते हुए उसे इंकरेज करने लगते हैं। फेंगयुआन कहता है, ओह तो तुम्हारा फिर से शुरू हो गया। तभी मोबाई स्पीड के साथ फेंगयुआन की तरफ बढ़ता है और उससे कहता है, तुम अपने आप को कुछ ज्यादा ही आंक रहे हो। ये कहकर वो फेंगयुआन के ऊपर जोरदार पंचेस मारने लगता है, जिन्हें फेंगयुआन बड़ी आसानी के साथ डॉज कर रहा होता है और एक फाइनल पंच को डॉज करने के बाद वो मोबाई की गर्दन पर मारकर उसे दूर झटक देता है। फिर चंचंगन आ जाता है जो मोबाई से कहता है, तुम तो बहुत बेकार निकले, मैं तुमको अपना स्पेशल मूव दिखाता हूँ। लेकिन तभी फेंगयुआन उसे भी किक मार के साइड में कर देता है। फिर पीछे से फेंगजोंग अटैक करता है जो फेंगयुआन से कहता है, ब्रदर अब तुम पीछे मुड़ सकते हो, मैं तुम्हारी अभी आंखें खोल देता हूँ। लेकिन फेंगयुआन बिना पीछे मुड़े उसे पंच मारकर बेहोश कर देता है, जिसे देखकर वो सभी डिसेबल चिल्लाने लगते हैं और कहते हैं, वो तीनों ढेर हो चुके हैं, हम सभी को मिलकर उसके ऊपर अटैक करना चाहिए, वो हमें संभाल नहीं पाएगा। ये कहकर वो सभी एक साथ फेंगयुआन के ऊपर हमला करते हैं, लेकिन कुछ ही देर में फेंगयुआन उन सभी को ढेर करके स्पिरिचुअल स्टोन लेके जाने लगता है, जिसे देखकर गार्ड कहता है, भाइयों आओ और इस गंदगी को साफ करो। फिर वो गार्ड मोबाई के पास जाता है और कहता है, यंग मास्टर मैं आपकी मदद कर देता हूँ। लेकिन मोबाई उसके चेहरे पर कोहनी मार के उसे दूर कर देता है और गुस्से में कहता है, फेंगयुआन मैं तुम्हें जाने नहीं दूंगा। फिर फेंगयुआन खाना खाने के लिए आ जाता है और कहता है, आज के मुनाफे को देखे तो मुझे नब्बे स्पिरिचुअल स्टोन मिले हैं, जैसा कि मैंने सोचा था इस तरह का बिजनेस बहुत प्रॉफिट देता है। यही सोचकर वो हंसने लगता है और आगे कहता है, अच्छी बात तो ये है कि फैमिलीज भी उनकी मदद नहीं कर रही, वरना ये सब थोड़ा सा मुश्किल हो जाता। तभी वहाँ पर एक बंदा आ जाता है जो चिल्लाते हुए कहता है, गो फेंगयुआन कौन है, उस गधे को जल्दी से बाहर निकालो। ये सुनकर फेंगयुआन उसकी तरफ देखता है, जैसे ये समझ जाता है कि यही फेंगयुआन है और वो फेंगयुआन से कहता है, तो फाइनली मैंने तुम्हें ढूंढ ही लिया, अब क्या तुम्हें पता है कि तुम बहुत बड़ी प्रॉब्लम में पड़ चुके हो। लेकिन फेंगयुआन उसके ऊपर ध्यान नहीं देता, जिसे देखकर वो बंदा गुस्से में आ जाता है और फेंगयुआन की टेबल को पंच मारकर दूर फेंक देता है और चिल्लाते हुए उससे कहता है, क्या तुम अभी भी खाने के मूड में हो? तुमने यंग मास्टर मोबाई को घायल कर दिया, जिसे देखकर मिस मोयान तुमसे बदला लेना चाहती हैं, आज तुम्हारी मौत पक्की है। फिर हमें कुछ घंटे पहले का सीन दिखाया जाता है जहाँ पर मोबाई की सिस्टर मोयान अपने मिशन को पूरा करके वापस आती है, जिसे देखकर सभी सर्वेंट उसे ग्रीट करने लगती हैं। मोयान उन सर्वेंट से पूछती है कि सभी फैमिली मेंबर्स कैसे हैं, जिस पर वो सर्वेंट बताती है कि मास्टर तो ठीक है, लेकिन यंग मास्टर ये कहकर वो चुप हो जाती है। मोयान कहती है, क्या हुआ है उसके साथ? जिस पर सर्वेंट कहती है, मैंने सुना है कि किसी ने एकेडमी में उन्हें बुली किया है। ये सुनकर वो मोबाइल के पास जाती है, जहाँ पर वो गुस्से में अपनी ट्रेनिंग को कर रहा होता है और कहता है, मैं पिछले सात दिनों से अपने मार्शल आर्ट की प्रैक्टिस कर रहा हूँ, लेकिन फिर भी उसने मुझे सिर्फ दो ही मूव में हरा दिया। तभी वहाँ पर मोयान आ जाती है, जो उससे कहती है, मेरे प्यारे छोटे भाई, क्या किसी से तुम्हारी दुश्मनी है जो तुम इतना हार्ड वर्क कर रहे हो? मोबाइल कहता है, सिस्टर आप वापस आ गई हैं। मोयान उससे कहती है, हाँ मैं अभी वापस आई हूँ, हम इन चीजों के बारे में बाद में बात करेंगे, पहले ये बताओ कि तुम्हारे चेहरे को क्या हुआ। जिस पर मोबाइल उसे कुछ भी नहीं बताता है और कहता है कि मैं एक ट्रैप में गिर गया था। तभी वो सैंड बैग पर फेंग युआन की फोटो देखती है और उससे कहती है, तो तुम ट्रैप में फंसकर नीचे गिर गए थे, अगर ऐसा है तो तुम अगली बार थोड़ा ध्यान से चलना, मुझे अभी के लिए कुछ काम याद आ गया तो मैं तुमसे बाद में मिलती हूँ। जिसके बाद वो सीधा फैमिली हेड मोचैन के पास जाती है। मोचैन कहते हैं, तो तुम वापस आ गई, तुम्हारी इन्वेस्टिगेशन कैसी गई? मोयान हंसते हुए कहती है, ग्रैंडपा आपको कैसे पता कि ये मैं हूँ? मोचैन कहते हैं, सिली गर्ल, सिर्फ तुम ही रूल्स को तोड़ती हो जो बिना बताए अंदर आ जाती है। मोयान कहती है, आप तो मुझे बड़ी अच्छी तरीके से जानते हैं। फिर वो मोबाइल के बारे में पूछती है और उनसे कहती है, वो सब तो ठीक है, लेकिन छोटे भाई के साथ क्या हुआ है? मैंने उससे पूछने की कोशिश की लेकिन उसने मुझे नहीं बताया, अब मैं सिर्फ आपसे पूछ सकती हूँ। मोचैन कहते हैं, पहले मेरे सवाल का जवाब दो। मोयान उन्हें बताती है कि वुल्फ डेन पूरा भर चुका है और उनकी करंट ब्रीडिंग को देखकर हम इस साल तो नहीं लेकिन अगले साल ट्रेड जरूर कर सकते हैं। मोचन कहते हैं, ठीक है, हर तीन साल में वुल्फ ट्रेड होती है, प्रॉब्लम इतनी भी कुछ खास नहीं है। अब मुझे ये बताओ कि थंडर क्लाउन वुल्फ कितने हैं? मोयान कहती है, लगभग तीन। जिस पर मोचन कहते हैं, ये इतना भी डरावना नहीं है, गो फैमिली और बाय फैमिली उनमें से एक एक को संभाल सकती है। मोयान कहती है, ठीक है ग्रैंडफादर, अब मुझे मोबाइल के बारे में बताइए। मोचन कहते हैं, किसी ने उसकी पिटाई कर दी है, एक बार सात दिन पहले और एक बार आज। ये कहकर वो हंसने लगते हैं और आगे कहते हैं, बहुत अच्छी पिटाई की है उसने। ये सुनकर मोयान मुंह फुला लेती है और उनसे कहती है, ग्रैंडपा आप ये कैसे बोल सकते हैं, मोबाई आपका सबसे प्यारा पोता है। मोचन कहते हैं, मुझे पता है कि तुम अपने भाई की केयर करती हो, लेकिन इस बार इंटरफेयर मत करना, फेलियर और अपमान किसी को भी आगे बढ़ने में मदद कर सकती है। क्या ये अच्छी बात नहीं है कि वो अपने सैंड बैग पर फिर से प्रैक्टिस करने लगा है? और ये नियम है, अगर तुम किसी कमजोर को बुली करती हो तो दूसरी फैमिली वाले हमें नीची नजरों से देखेंगे। एक आदमी को हमेशा प्यार या फैमिली की जरूरत नहीं होती, लेकिन उन्हें कभी अपने राइवल की कमी नहीं होती। इस अपोनेंट को मोबाइल के लिए छोड़ दो। ठीक है, अब तुम जा सकती हो, मुझे अपनी किताब को पढ़ना है। जिस पर वो ग्रीट करके वहां से जाने लगती है और कहती है, माफ करना ग्रैंडपा, ये आपके प्यार करने का तरीका है, लेकिन मेरा अपना प्यार करने का तरीका है। फिर वो उसी बंदे के पास जाती है जिसका नाम गावान होता है और उससे कहती है, जाओ इस लड़के को ढूंढो, मैं इसका देखभाल खुद करूंगी। अब प्रेजेंट का सीन दिखाया जाता है जहाँ पर वही बंदा जिसका नाम गावान होता है वो फेंगयोन के ऊपर चिल्ला रहा होता है और कहता है, बदबूदार बच्चे, भागने की सोचना भी मत, थोड़ा सा इंतजार करो, हमारी मिस आती ही होंगी, शायद तुम्हें थोड़ा कम सफर करना पड़े। फिर साइड में खड़ा वेटर जो इस सबको पहले रोकने की कोशिश कर रहा था वो कहता है, क्या वो पागल हो चुका है जो एक गुमास्टर से ऐसे बात करने की हिम्मत कर रहा है?
जिस पर वो दूसरा वेटर कहता है, तुम गु मास्टर को कुछ ज्यादा ही आंक रहे हो। हालांकि एक रैंक वन का गु मास्टर एक मॉर्टल से ज्यादा स्ट्रांग होता है, लेकिन वो सर अभी अभी एक गु मास्टर बने थे जो रैंक वन बिगिनिंग स्टेज पर है। फिजिकल स्ट्रेंथ के साथ वो उस मॉर्टल का मुकाबला नहीं कर सकता। इसके अलावा गावान एक मो फैमिली का सर्वेंट है, वो इसीलिए इतना उछल रहा है क्योंकि उसके पीछे से उसे बैकअप मिल रहा है, वरना वो इतना बोल्ड होने का एक्ट नहीं करता। वैसे भी हम इसमें क्या कर सकते हैं, वो सर बड़ी मुसीबत में है। गावन कहता है कि इतना काम होने की एक्टिंग मत करो, कुछ ही देर में हमारी मिस आती होंगी। इतना कहते ही मोयान वहाँ पर आ जाती है, जिसे देखकर गावन घुटने पर आ जाता है और उसे ग्रीटिंग देने लगता है। और हमें मोयान की बेल्ट पर दिखाया जाता है जिस पर दो कट लगे होते हैं, यानी वो रैंक टू की गु मास्टर है। मोयान कहती है, तो तुम फैंग युआन हो, मैंने देखा कि तुम बहुत सारा खाना खा रहे हो, क्या तुमने पहले कभी खाना नहीं खाया? अभी इस खाने का स्वाद और भी बढ़ जाएगा। ये सुनकर फैंग युआन मुस्कुराने लगता है और कहता है, किसने कहा कि मैं फैंग युआन हूँ? ये सुनकर मोयान गावान की तरफ देखती है, जिससे गावान डर जाता है। मोयान कहती है, मैंने सुना तो था कि फैंग युआन और फैंगजोंग दोनों जुड़वा भाई हैं, लेकिन मैं ये नहीं जानती थी कि ये दोनों इतना सिमिलर हैं। लेकिन कहीं ये सिर्फ दिखावा तो नहीं कर रहा। इस गावान ने ठीक से जांच भी नहीं की। अब मैं इस सिचुएशन से खुद बाहर नहीं निकल सकती। मैं घर लौटने के बाद इस गावान से निपटती हूँ। वहीं गावान घबराए खड़ा होता है और चिल्लाते हुए कहता है, वो नाटक कर रहा है, वो फैंग युआन ही है। उसके साइड में वो बैग देखो, पक्का उसमें स्पिरिचुअल स्टोन होंगे जो आज उसने लूटे हैं। ये सुनकर मोयान कहती है, ओह तो ऐसी बात है, तो जूनियर ब्रदर हमें इस बैग को खोलकर देखने दें। ये सुनकर फैंग युआन उस बैग को उठा लेता है और कहता है, तुम इसे इतना मुश्किल क्यों बना रहे हो? तुम सिर्फ फैंग युआन को खोजना चाहते हो, है ना? मैं तुम्हें अपने डोम में लेके चलता हूँ, वो वहाँ पर मिल सकता है। मोयान कहती है, ये बहुत ही शातिर है, ये पंद्रह साल के बच्चे की तरह एक्ट नहीं करता और भले ही इसके बैग के अंदर से स्पिरिचुअल स्टोन निकले, फिर भी मैं हंड्रेड परसेंट कंफर्म नहीं कर सकती कि यही फैंग युआन है। फैंगजोंग हमारे क्लाइंट का नया उभरता सितारा है, मैं उसे कुछ भी नहीं कर सकती। अगर ये फैंग युआन भी है तो इसे फॉलो करना बुरा डिसीजन नहीं होगा। यही सोचकर वो फैंग युआन के साथ जाने के लिए मान जाती है और फैंग युआन से कहती है, तो चलिए जूनियर ब्रदर और हमें रास्ता दिखाइए। फिर वो फैंग युआन के साथ एकेडमी के बाहर आ जाती है, जहाँ पर एकेडमी गार्ड उसे अंदर नहीं जाने देते और उससे कहते हैं, एकेडमी के अंदर सिर्फ गु मास्टर ही आ जा सकते हैं। ये सुनकर मोयान गुस्सा हो जाती है और उन्हें चिल्लाते हुए कहती है, बदतमीज, क्या तुम मुझे जानते नहीं? गार्ड कहते हैं, हमारी ऐसी हिम्मत कहाँ, लेकिन आप तो रूल्स के बारे में जानती हैं, इसीलिए हम फर्स्ट मिस के लिए एक मॉर्टल सर्वेंट को जाने दे सकते हैं और यही सबसे अच्छा है जो हम कर सकते हैं। ये सुनकर मोयान अपने सभी सर्वेंट को पीछे रहने के लिए कहती है और सिर्फ गावान को ही अपने साथ अंदर लेके जाती है, जिस पर गावान उसका शुक्रिया करता है। फिर सभी एकेडमी के अंदर आ जाते हैं, जहाँ पर फैंगयुआन उनको अपने डोम में लेके आता है, लेकिन वहाँ पर कोई भी नहीं होता है, जिसे देखकर मोयान कहती है, जूनियर ब्रदर इसका क्या मतलब है, इस कमरे में तो कोई भी नहीं है। फैंगयुआन कहता है, क्या? लेकिन इस कमरे में मैं तो हूँ। ये सुनकर मोयान गुस्सा हो जाती है और उससे कहती है, मैं जिस पर्सन को ढूंढ रही हूँ वो कहाँ है, यानी गुओ फैंगयुआन। ये सुनकर फैंगयुआन मुस्कुराने लगता है और उससे कहता है, मुझे नहीं लगता कि मुझे अपने आप को दोबारा दोहराने की जरूरत है, क्या मैं गुओ फैंगयुआन नहीं हूँ? मोयान कहती है, तुम कमीने कुत्ते बहुत बोल्ड हो रहे हो, तुम्हारी हिम्मत कैसे हुई मुझे धोखा देने की। ये कहकर वो अपने क्ला का यूज करके उसके ऊपर अटैक करती है, लेकिन तभी फैंगयुआन उसे रूल्स के बारे में याद दिलाने लगता है और उससे कहता है, मोयान तुम्हें इसके बारे में बहुत सावधानी रखनी चाहिए, क्या तुम्हें हमारे क्लैन के रूल्स के बारे में नहीं पता?
कि एकेडमी के अंदर अगर डिसाइबल्स एकेडमी डोम में रहते हैं तो उन्हें प्रोटेक्शन दी जाएगी। डिसाइबल से फाइट करने के लिए किसी को भी एकेडमी डोम में आने की परमिशन नहीं है। मुझे यकीन है कि आपको इस रूल के बारे में अच्छी तरीके से पता होगा। ये सुनकर मोयान और भी गुस्सा हो जाती है और मन ही मन कहती है, अच्छा होता अगर मैं सिर्फ रूल को तोड़ती, लेकिन इससे ग्रैंडपा और फैमिली को भी डाउन होना पड़ेगा। फेंगयुआन मुस्कुराने लगता है और कहता है, मैंने ये नहीं कहा था, मैंने कहा था कि मैं तुमको फेंगयुआन को ढूंढने में मदद करूंगा और अब देखो तुमने फेंगयुआन को ढूंढ लिया। अगर आपके पास और कुछ कहने के लिए है तो अभी कह दें। मोयान हंसने लगती है और उससे कहती है, फेंगयुआन फेंगयुआन, तुम तो बहुत अच्छे तरीके से हमारे क्लैन के रूल के बारे में जानते हो, लेकिन तुम हमेशा के लिए इस डोम के अंदर नहीं रह सकते। मैं तुम्हारा यहीं पर इंतजार करूंगी और देखूंगी कि इस रेस में कौन जीतता है। फेंगयुआन अंदर जाने के लिए पीछे की तरफ मुड़ जाता है। मोयान कहती है, आगे बढ़ो, मैं भी देखना चाहती हूँ कि तुम कितने समय तक छिप सकते हो। फेंगयुआन कहता है, रात बहुत हो चुकी है, मैं तो अपने बिस्तर पर सो सकता हूँ, लेकिन तुम्हारे बारे में क्या? और अगर अगले दिन मैं क्लास में नहीं दिखा तो क्या तुम्हें लगता है कि एल्डर मुझसे पर्सनली आके मिलेंगे? तुम्हें क्या लगता है कि मैं उनसे कल क्या कहूंगा? मोयान उसके ऊपर चिल्लाने लगती है और उससे कहती है, क्या तुम्हें सच में लगता है कि मैं तुम्हें यहाँ पर मार नहीं सकती? ये सुनकर फेंगयुआन अपने दोनों हाथों को फैला लेता है और कहता है, अच्छा अगर ऐसा है तो करके देख लो। मोयान कहती है, क्यों? अगर मैं अपने हाथ को फैलाऊं तो मैं उस तक आसानी से पहुंच सकती हूँ, लेकिन मुझे ऐसा लग रहा है कि हमारे बीच बहुत बड़ी दरार हो। तभी फेंगयुआन बैठकर अपनी कल्टीवेशन करने लगता है और कहता है, कभी कभी हम इंसानों को भी बंधना पड़ता है, न सिर्फ अपनी प्रॉब्लम से बल्कि अपने इमोशन से भी। इंसानियत ने इस दुनिया और इस दुनिया को कंट्रोल करने वाले रूल्स को समझने के लिए हमेशा ज्ञान मांगा है, लेकिन इन रूल्स को यूज करने के बजाय अपने आप को इन्हीं में बांध लेते हैं। तुम्हारे पास सेकंड रैंक की कल्टीवेशन है, फिर भी तुम मेरे लिए कुछ भी नहीं कर सकती। और यही यहाँ की सैड स्टोरी है। यानी फेंगयुआन का कहने का मतलब है कि रूल्स में इतना मत बंध जाओ कि दुश्मन तुम्हारी कह के ले ले। मोयान मन ही मन कहती है, इस कमीने बच्चे की इतनी हिम्मत कि ये मेरे सामने कल्टीवेशन करने की हिम्मत करता है। फिर वो फेंगयुआन से चिल्लाते हुए कहती है, फेंगयुआन तुम कायर कहीं के, तुम कमजोर गधे हो। अगर तुम्हारे पास स्पिरिचुअल स्टोन चुराने की हिम्मत है तो तुम्हारे पास बाहर आने की हिम्मत क्यों नहीं है? कमीने कुछ तो बोलो, इस तरह छुपना बंद करो। मैं जानती हूँ कि तुम नाटक कर रहे हो। अगर तुम एक आदमी हो तो अपनी कायरता को छोड़ो और इस तरह का नाटक करना बंद करो। तुम बिल्कुल बकवास लग रहे हो। बिना सर के कछुए छिपना बंद करो और जल्दी से बाहर आओ। लेकिन फेंगयुआन कुछ भी नहीं बोलता। ये देखकर मोयान और भी गुस्सा हो जाती है और अपने पैर को जोर से पटकती है और चिल्लाते हुए उससे कहती है, मैं पागल हो जाऊंगी। फेंगयुआन, हो सकता है कि तुमने मुझे अभी के लिए टाल दिया हो, लेकिन तुम हमेशा मुझसे बच नहीं सकते। गावान, मेरे लिए इसे गार्ड करो, ये हमेशा के लिए इसके अंदर नहीं रह सकता। गावान कहता है, लेकिन आपके बारे में क्या? जिस पर मोयान कहती है, मैं घर जा रही हूँ सोने के लिए। ये सुनकर गावान रोने लगता है। वहीं फेंगयुआन बैठा अपनी कल्टीवेशन कर रहा होता है, जहाँ पर वो लिकर बाउंड उसकी बिगिनिंग स्टेज से मिडिल स्टेज में जाने में मदद कर रहा होता है। फेंगयुआन कहता है, ये मेरी टैलेंट की कमी को पूरा कर रहा है। आधे से ज्यादा डिसाइबल्स कल्टीवेट करने के लिए अपने बिगिनिंग स्टेज प्राइमल एसेंस को यूज करेंगे, लेकिन मैं अपने मिडिल स्टेज प्राइमल एसेंस को यूज करूंगा, जिससे मेरी कल्टीवेशन उनसे दो गुना ज्यादा होगी। जब मैं अपने मून ब्लेड को लॉन्च करूंगा तब मैं अपने मिडिल स्टेज प्राइमल एसेंस का यूज करूंगा, जिससे इसकी डिस्ट्रक्टिव पावर भी काफी बढ़ जाएगी। फिर फेंगयुआन अपने बिगिनिंग स्टेज प्राइमल एसेंस को मिडिल स्टेज प्राइमल एसेंस तक पहुंचा देता है और फिर वो मुस्कुराते हुए अपनी आंखें खोलता है, जिसे देखकर बाहर बैठा गावन कहता है, रुदा कीड़े, आखिरकार तुमने अपनी आंखें खोल ही ली, जल्दी करो और बाहर आ जाओ, वरना मैं अभी या बाद में तुम्हें काठी फेंकूंगा। तुमने हमारे मास्टर ये मोबाइल को हरा दिया, ये बस समय की बात है, हमारी फर्स्ट मिस तुम्हें एक सबक सिखाएंगी। फेंगयुआन कहता है, ऐसा लगता है कि वो सेकंड रैंक गु मास्टर चली गई। गावन चिल्लाते हुए कहता है, क्या तुम मुझे सुन रहे हो? तुम्हारे पास तो सोने के लिए घर और एक बिस्तर है, मुझे तो यहाँ पर इंतजार करना पड़ रहा है। क्या तुम्हें सच में लगता है कि मैं तुम जैसी गंदगी को मारने के लिए अंदर नहीं आऊंगा? फेंगयुआन फिर से अपनी कल्टीवेशन करने लगता है और कहता है, अगर तुम्हें मुझे मारना ही होता तो तुम पहले ही आ जाते। फिर वो स्पिरिचुअल स्टोन का यूज करके अपने प्राइमल एसेंस को भरने लगता है। ये देखकर गावान और भी गुस्सा हो जाता है और चिल्लाते हुए कहता है, तुम फिर से कल्टीवेशन करने लगे, तुम सिर्फ थर्ड क्लास टैलेंट हो, ज्यादा से ज्यादा तुम सेकंड रैंक गु मास्टर बन सकते हो, तुम्हारे जैसा कचरा हमारी फैमिली से कंपेयर ही कैसे हो सकता है। जल्दी करो और अपना पिछवाड़ा बाहर निकालो, तुम बाहर आ रहे हो, मैं तुमसे बात कर रहा हूँ। फिर फेंगयुआन अपने स्पिरिचुअल स्टोन को ऑब्जर्व कर लेता है और कहता है, थर्ड क्लास टैलेंट की अपनी लिमिट होती है, मैंने पहली ही रात में तीन स्पिरिचुअल स्टोन को ऑब्जर्व कर लिया है, लेकिन अभी भी मेरे पास बहुत सारे स्पिरिचुअल स्टोन है, लेकिन वो ज्यादा समय तक नहीं चलेंगे, इसे भूल जाओ। स्पीड और कल्टीवेशन के रिजल्ट को पाने के लिए कुछ ना कुछ तो कीमत चुकानी ही पड़ती है, अब मुझे इस बिजनेस को निपटा देना चाहिए। ये कहकर वो चलते हुए बाहर आ जाता है और गावान के सामने खड़ा हो जाता है, जिसे देखकर गावान कहता है, बच्चे आखिरकार तुम बाहर आ ही गए, जब मैं तुम्हारा इंतजार कर रहा था तब मुझे बहुत दिक्कत हुई। लेकिन तभी अचानक से फेंगयुआन उसके ऊपर अटैक कर देता है, जिसे देखकर वो घबरा जाता है और जल्दी से अपने हाथों को सामने लाकर उसे ब्लॉक करता है और कहता है, कमीने बच्चे, क्या तुम मरना चाहते हो? ये कहकर वो भी फेंगयुआन के ऊपर हमला करने के लिए बढ़ता है, लेकिन उल्टा फेंगयुआन ही उसके ऊपर पंचेस से अटैक कर देता है, जिसे वो अपने हाथों से ब्लॉक करता है। फेंगयुआन कहता है, तो ये गावान भी कुछ अच्छे मूव जानता है, शायद ये मॉर्टल मार्शल आर्ट की पीक पर है। मेरी अभी की बॉडी के साथ मुझे लगता है कि मैं उसका मुकाबला नहीं कर सकता। अगर हम सिर्फ अपने पंच से फाइट करते हैं तो मुझे लगता है कि वो मुझे मार भी सकता है। वहीं गावान कहता है, ये कमीना बहुत पागल है, इसने सच में मेरे ऊपर तुरंत अटैक कर दिया और लगभग मेरे वाइटल स्पॉट पर मारने ही वाला था, यानी कमजोर जगह पर, इसीलिए हमारे यंग मास्टर उससे हार गए। तभी वो फेंगयुआन को पकड़कर नीचे जोर से मारता है, लेकिन समय रहते फेंगयुआन उसे डॉज कर कर दूर हट जाता है। गावान कहता है, यह बच्चा तो एक्सपीरियंस वाला लगता है, हर बार जब ये मेरे वाइटल स्पॉट पर अटैक करता है तब ऐसा लगता है कि ये मुझे मारना चाहता है, लेकिन मैं इसे नहीं मार सकता, वरना गुओ क्लैन मुझे जिंदा नहीं रहने देगा। लेकिन कोई फर्क नहीं पड़ता कि वो कितना स्ट्रांग है, वो अभी भी एक बच्चा है, उसकी बॉडी मुझसे ज्यादा स्ट्रांग नहीं हो सकती। जब मैं इस बच्चे को पकड़ लूंगा तो यहाँ पर मेरा काम खत्म हो जाएगा और तब मुझे मिस पक्का रिवॉर्ड देंगी। वो ये सोच ही रहा होता है कि फेंगयुआन स्पीड के साथ उसके सामने आ जाता है और उसके ऊपर अपनी फिंगर से अटैक करता है, जिसे वो अपने पाम से ब्लॉक करता है और एक जोरदार पंच के साथ उसे पीछे कर देता है। फिर वो एक एक करके उसे पंच मारे ही जा रहा होता है, जिसे फेंगयुआन पीछे हटते हुए डॉज कर रहा होता है। गावान कहता है, बदबूदार बच्चे, तुम मेरे खिलाफ जीत नहीं सकते और क्लैन में रूल है कि तुम अपने गु का यूज एकेडमी में नहीं कर सकते। फिर वो एक जोरदार पंच फेंगयुआन को देता है, जिसे फेंगयुआन साइड जंप करके बच जाता है। साथ ही वो कहता है, मुझे अपने मूनलाइट गु की पावर को कंट्रोल करके और अपने मिडिल स्टेज को बिना एक्सपोज किए इससे छुटकारा पाना होगा। साथ ही वो फ्लिप करते हुए ही अपने मूनलाइट सिंबल को हथेली पर ले आता है और आगे कहता है, नहीं अगर लोगों को पता चल गया कि मेरे पास एक लिकर वॉर्म है तो मैं सोच नहीं सकता कि मेरे साथ आगे क्या होगा। गावान जब ये देखता है कि फैंग युआन अपने मूनलाइट गू का यूज करने वाला है तो वो चिल्लाने लगता है और उससे कहता है, बच्चे क्या तुम्हारी इतनी हिम्मत है कि तुम एकेडमी के अंदर अपने गू का यूज करने वाले हो, तुम रूल्स के खिलाफ जा रहे हो। फैंग युआन कहता है, तो क्या हुआ अगर मैं रूल्स के खिलाफ जा रहा हूँ तो। ये कहकर वो कई सारे स्लैशेस गावान की तरफ करता है, जिसे देखकर वो घबरा जाता है और उन स्लैशेस को अपने हाथों से ब्लॉक करता है, जिससे उसके हाथों में कट लग जाते हैं और उससे खून निकलने लगता है। गावान कहता है, एक रैंक वन का गुमास्टर मुझे बस ज्यादा से ज्यादा कट दे सकता है, जब तक वो मेरे वाइटल स्पॉट पर अटैक नहीं करता है तब तक ये सब मेरे लिए बस छोटी सी इंजरीज के बराबर है। लेकिन तभी फैंग युआन उसके साइड में आ जाता है और उसे एक जोरदार पंच देता है, जिसे वो अपने उन्हीं जख्मी हाथों से ब्लॉक करता है। गावान कहता है, उफ ये कमीना, इसका तो अभी तक नहीं हुआ है। ये कहकर वो अपने क्ला के साथ उसके ऊपर लगातार अटैक करने लगता है, जिसे देखकर फैंग युआन कहता है, जैसा कि मैंने सोचा था मैं अभी भी बहुत कमजोर हूँ, लगता है अब मुझे उसका यूज करना पड़ेगा। ये कहकर वो अपने मिडिल स्टेज की कुआई का यूज करके एक पावरफुल मून ब्लेड उसकी तरफ लॉन्च करता है, जिसे गावान अपने हाथों से ब्लॉक करने के लिए तैयार होता है और चिल्लाते हुए फैंग युआन से कहता है, तुम्हारा अभी भी एक खत्म नहीं हुआ, तुम अब मेरे सामने सरेंडर कर दो। लेकिन जब वो स्लैश उसके हाथ पर लगता है तो उसके हाथ पर एक गहरा घाव हो जाता है, जिससे वो डर जाता है और कहता है, ये बिगिनिंग स्टेज का मून ब्लेड नहीं है, ये मेरे मांस को फाड़ते हुए मेरी हड्डियों तक पहुंच गया है, इस बच्चे के साथ कुछ तो गलत है। ये कहकर वो वहां से भागने लगता है, जिसे देखकर फैंग युआन अपने हाथों को सामने करता है और कहता है, क्या तुम यहाँ से भागना चाहते हो? क्या तुमको सच में लगता है कि तुम मुझसे दूर जा सकते हो? और गावान भागते हुए मदद के लिए चिल्ला रहा होता है, जिसे वहाँ खड़ा गार्ड भी सुनता है और कहता है, लगता है कोई मदद के लिए चिल्ला रहा है। जिस पर दूसरा गार्ड कहता है, उसका बुरा मत मानो, बस वो मिस मोयान का एक सर्वेंट है और फैंग युआन तो अभी एक बच्चा है, इसीलिए वो अभी किसी को मारने की हिम्मत नहीं करेगा। तभी दो तीन स्लैश उस फैंग युआन की पीठ पर लगते हैं। गार्ड अपने बात को जारी रखता है और आगे कहता है, इसके बजाय तो हमें उस गावान से सावधान रहना चाहिए जो फैंग युआन को नुकसान पहुंचाना चाहता है। गावान चिल्लाते हुए कहता है, तुम कमीनों, क्या तुम में से किसी का भी नाम गो से नहीं शुरू होता है? तुम सभी मुझे मरते हुए कैसे देख सकते हो? फैंग युआन अपने हाथ को सामने लाता है और उससे कहता है, क्या तुम चीखना चाहते हो? तो चीखो, तुम तब तक चीखो जब तक तुम्हारा गला न टूट जाए, लेकिन तब भी तुम्हें कोई बचाने के लिए नहीं आएगा। ये कहकर वो अपने प्राइमल एसेंस से बनी एनर्जी तार को उसके गले में डाल देता है, जिससे गावान डर जाता है और फैंग युआन से रहम की भीख मांगते हुए कहता है, प्लीज मुझे छोड़ दीजिए। लेकिन फैंग युआन उस तार को खींचकर उसकी गर्दन अलग कर देता है, जिसे देखकर वो सभी गार्ड चिल्लाने लगते हैं और कहते हैं कि फैंग युआन ने किसी को मार दिया है, जल्दी करो और सभी यहाँ आओ। फिर फैंग युआन एक गार्ड के पास जाता है और उससे उसकी तलवार को मांगता है और वो डरा हुआ गार्ड अपनी तलवार को फैंग युआन को दे देता है। फैंग युआन कहता है, गावान के घाव मेरे मिडिल स्टेज के सीक्रेट को सबके सामने ला देंगे, जिससे मेरा लिकर वॉर में भी सामने आ जाएगा और वो सभी मुझे फ्लावर वाइन मॉन्क से जोड़ने लगेंगे और इन गार्ड ने मुझे मून ब्लेड का यूज करते हुए देखा है, तो अब मैं झूठ भी नहीं बोल सकता। दूसरी तरफ कोई गवाह नहीं रहेगा तो मेरा सीक्रेट भी सामने नहीं आएगा। ये सोचकर फैंग युआन तलवार को म्यान से बाहर निकालता है कि तभी वहाँ पर चीफ गार्ड आ जाता है, जो उन सबसे पूछता है, क्या हुआ है, ये सब क्या चल रहा है, फैंग युआन ने किसको मार डाला है? फैंग युआन कहता है, यहाँ पर बहुत सारे लोग हैं और मेरे पास अब प्राइमल किवाई भी नहीं है, मैं इन सभी को नहीं मार पाऊंगा, मुझे लगता है कि अब थोड़ा सा और सहन करना पड़ेगा। ये कहकर वो गावान की टांग को पकड़ लेता है, जिसे देखकर गार्ड कहता है, जेंटलमैन फैंग युआन, इसे हम पर छोड़ दे, हम इसे देख लेंगे। फैंग युआन कहता है, कोई भी जरूरत नहीं है, तुम सभी यहाँ से निकल जाओ। चीफ गार्ड कहता है, क्या वो सिर्फ पंद्रह साल का ही है? वो सामने देखकर घबराया होता है और कहता है, ये तो एक रियल डीमन है। फिर हमें सामने का सीन दिखाया जाता है जहाँ पर फैंग युआन गावान की बॉडी को घसीटते हुए अंदर लेके जा रहा होता है। फिर हमें अगले दिन अकेडमी की क्लास का सीन दिखाया जाता है जहाँ पर कुछ डिसेबल्स आपस में बात कर रहे होते हैं और कहते हैं, क्या तुम लोगों ने सुना फैंग युआन ने किसी को मार दिया है? मैंने सुना है कि वो मो फैमिली से है, वो मो फैमिली का एक सर्वेंट है और साथ ही उसने अपना सिर भी कटा लिया है। मुझे ऐसा लगता है कि मोबाई अब बहुत बड़ी मुसीबत में फंस चुका है। फैंग युआन पता नहीं अब उससे कैसे निपटेगा। बस मुझे इसके बारे में सोचकर ही मेरी कपकपी छूट जाती है। मुझे तो अब डर लग रहा है, मैंने उस रूथलेस पर्सन से फाइट ही क्यों की। वहीं दूसरी तरफ मोबाइल डर से कांप रहा होता है। वहीं दूसरी तरफ एकेडमी एल्डर ने फैंग युआन को बुलाया होता है और वो फैंग युआन से कहते हैं, तुम्हें तो पता ही होगा कि मैंने तुम्हें क्यों बुलाया है। फैंग युआन कहता है, मुझे पता है कि मैंने रूल्स को तोड़ा है, एकेडमी के अंदर मैंने अपने गू का यूज किया है। रूल्स के मुताबिक मुझे पहली बार तीस स्पिरिचुअल स्टोन देने होंगे। एकेडमी एल्डर ये देखकर हैरान हो जाते हैं कि फैंग युआन अभी भी कैसे इतना शांत है। एकेडमी एल्डर उसे चिल्लाते हुए कहते हैं, मुझे इतना हल्के में मत लो, मैं पूछ रहा हूँ कि गावान कैसे मरा। फैंग युआन कहता है, गावान ने अपने मास्टर को नाराज कर दिया था और उसके पास जहरीला दिल है। पिछली रात न उसने सिर्फ मेरे दरवाजे को ब्लॉक किया बल्कि उसने मुझे मारने की भी कोशिश की। मुझे अपने आप को बचाने के लिए और उस गद्दार को मारने के लिए मूनलाइट का यूज करना पड़ा। और मुझे तो ये भी लगता है कि वो सीक्रेटली दूसरे विलेज के लिए काम करता है। मुझे पता है कि एल्डर एक सही फैसला करेंगे। ये सुनकर एल्डर कहते हैं, ये बच्चा बहुत चालाक है, अब गावान मारा जा चुका है तो ये जो चाहे वो बोल सकता है। और गावान तो सिर्फ एक मॉर्टल था, उसके मरने के बाद उसकी कौन ही परवाह करेगा, लेकिन वो फिर भी एक मो फैमिली का सर्वेंट है। अब जो कि वो एकेडमी के अंदर मारा गया है तो हमें उन्हें एक अच्छी एक्सप्लेनेशन देनी होगी। पहले तो मैं चाहता था कि ये अपना एरोगेंस थोड़ा सा कम करे, लेकिन सच में मैंने ये नहीं सोचा था कि ये गावान को मार डालेगा। ये बच्चा इतना शांत और ऐसे एक्ट कर रहा है कि जैसे इसने किसी को मारा ही ना हो। ये बहुत परेशानी से भरा है, मुझे उम्मीद है कि ये दोबारा ऐसा नहीं करेगा। फिर एकेडमी एल्डर फैंग युआन से कहते हैं, तो मैं तुमसे पूछ सकता हूँ कि तुमने गावान की बॉडी को क्या किया? ये सुनकर फैंग युआन मुस्कुराने लगता है और कहता है, ओह ऐसा है एल्डर, तो फर्स्ट मिस कुछ अच्छी नहीं है। फिर हमें मो फैमिली का सीन दिखाया जाता है जहाँ पर एक सर्वेंट मोयान को एक बॉक्स देते हुए कहती है कि सुबह सुबह फैंग युआन ने इसे पिछले वाले दरवाजे पर छोड़ दिया है। मोयान कहती है, क्या है इसमें? जिस पर सर्वेंट कहती है, आप इसे खुद क्यों नहीं देख लेती? दूसरी तरफ फैंग युआन अपनी बात को जारी रखते हुए कहता है, हालांकि मैंने गावान को मार दिया है लेकिन वो अभी भी मो फैमिली का सर्वेंट है, तो इसीलिए मो फैमिली को उसके बदले में कुछ नजराना देने की जरूरत है। दूसरी तरफ मोयान जब उस बॉक्स को खोलती है तो उसमें गावान की बॉडी छोटे छोटे टुकड़ों में भरी होती है, जिसे देखकर वो घबरा जाती है। फैंग युआन मुस्कुराता है और एल्डर से कहता है कि मैंने उसकी बॉडी के टुकड़े किए और उसे एक वुडन बॉक्स में भरकर रख दिया और सुबह सुबह मैंने उस डिब्बे को मो फैमिली के दरवाजे पर छोड़ दिया। ये सुनकर एकेडमी एल्डर जोर से चिल्लाते हैं।
और गुस्से में उसे आगे कुछ कहने की कोशिश तो करते हैं, लेकिन फैंगयुआन ने कुछ छोड़ा ही नहीं होता। इसीलिए वो फैंगयुआन से कहते हैं, अब तो नुकसान हो चुका है और अपनी सजा पाने के लिए अब तैयार रहो। ये सुनकर फैंगयुआन मुस्कुराता है क्योंकि उसका प्लान पूरा हो चुका है। दूसरी तरफ मो फैमिली का दिखाया जाता है, जहाँ पर मोयान चिल्ला रही होती है और कहती है, ये फैंगयुआन बहुत एरोगेंस है, इसकी एरोगेंसी की कोई लिमिट नहीं है। अगर तुम एक सर्वेंट को पीटना चाहते हो तो पहले तुम्हें देख लेना चाहिए था कि इसका मालिक कौन है। वो हमारी फैमिली को कुछ समझ ही नहीं रहा है। मैं जाऊंगी और उसे लेके आऊंगी। तुम कमीने कहीं के, तुम्हें क्या लगता है कि तुम कौन हो? ये कहकर वो वहां से निकलने लगती है। तभी मोचेन उसे रोक लेते हैं और उससे कहते हैं, जितने साल तुमने कल्टीवेशन की वो सभी बर्बाद गए। चलो भूल जाते हैं कि तुमने इसमें कितने लोगों को घसीटा। शुरू से लेकर आखिर तक वो बस तुम्हें नचा रहा था। क्या तुम अभी भी फैंगयुआन जो कर रहा है उसके पीछे का मतलब नहीं समझी? मोयान ये सुनकर हैरान हो जाती है कि फैंगयुआन क्या कर रहा है। मोचेन उसे बताते हैं, अगर फैंगयुआन हमें उकसाना और इस मामले को भड़काना चाहता तो उसने उस डिब्बे को सामने वाले दरवाजे पर क्यों नहीं रखा और लोगों को बताया क्यों नहीं? और तुम्हें क्या लगता है कि उसने इस डिब्बे को एकांत में पीछे वाले दरवाजे पर क्यों रखा? मोयान कहती है, कहीं आप ऐसा तो नहीं सोच रहे हैं कि वो हमारे साथ सुलह करना चाहता है? ऐसा बिल्कुल भी नहीं हो सकता। अगर वो सुलह करना चाहता है तो क्या ये बेहतर नहीं होगा कि वो सामने आके माफी मांगे? वो हमें बॉडी का ये बॉक्स क्यों भेजेगा? मोचैन उससे कहते हैं, तुमने आधी बात सही कही, वो हमें भड़काना भी चाहता है और हमारे साथ सुलह भी करना चाहता है। इस वुडन बॉक्स को देखो, इसमें पूरी बॉडी नहीं आ सकती। इसका मतलब है कि उस बॉडी का केवल इसमें एक हिस्सा है। वो हमें बताने की कोशिश कर रहा है कि वो इसमें नहीं पड़ना चाहता और इसे ढंग से सुलझाना चाहता है। लेकिन अगर वो मो फैमिली के इस मामले को आगे बढ़ाना चाहता है तो वो बाकी की बॉडी को हमारे सामने फेंक देगा और इस मामले को उड़ा देगा, जिससे दोनों साइड को स्टेटस खोना पड़ेगा। पूरा क्लैन जानता है कि हमारी मो फैमिली ने ही सबसे पहले रूल्स को तोड़ा है। उसका तरीका सच में जीनियस वाला है। उसने एक ही चाल में टफनेस और सॉफ्टनेस दोनों को ले लिया। वो इससे कभी भी आगे बढ़ सकता है और कभी भी पीछे हट सकता है और यही फैंगयुआन के समझौता करने की इंटेंस को बताता है, लेकिन साथ ही उसके खतरा पैदा करने वाली एबिलिटी को भी बताता है। वो इस बार हमें मिला है। मोयान कहती है, ग्रैंडपा आप इसके बारे में कुछ ज्यादा ही नहीं सोच रहे, वो सिर्फ पंद्रह साल का है। मोचन कहते हैं, ऐसा लगता है कि तुम्हारे पिछले कुछ साल बहुत अच्छे गुजरे हैं, जिसने तुम्हारे एरोगेंट एप्टीट्यूड को बढ़ा दिया है। तुम किसी भी चीज को क्लियर तरीके से नहीं देख पा रही। मोचन कहते हैं, वो खतरे से बेफिक्र था, फिर उसने एकेडमी में ले जाके तुम्हें धोखा दिया। तब उसने अपने दिमाग का यूज किया डोम में छुपने के लिए और परेशानी को अवॉइड करने के लिए। तुमने उसकी कितनी बेइज्जती की, लेकिन उसने कोई भी जवाब नहीं दिया। ये उसके सहन करने की क्षमता को दिखाता है। तुम्हारे जाने के बाद उसने तुरंत गावान को मार डाला, ये उसके करेज को दिखाता है। और अब उसने ये बॉक्स भेजा है, ये क्लियरली उसके प्लान बनाने की एबिलिटी को दिखाता है। या फिर मैं उसके बारे में कुछ ज्यादा ही सोच रहा हूँ। मोयान कहती है, अगर ये बात है तो भी वो सिर्फ एक थर्ड क्लास टैलेंट का चढ़ा है। मोचैन कहते हैं, सच में वो एक जीनियस है, फिर भी उसके पास थर्ड क्लास टैलेंट है। अगर उसका एप्टीट्यूड हायर होता तो वो सेकंड क्लास टैलेंट होता और वो फ्यूचर में हमारी गो क्लैन का एक अच्छा मेंबर बन जाएगा। साथ ही ये प्रॉब्लम तुम्हारी वजह से पैदा हुई है, तो तुम इससे कैसे निपटोगी? मोयान कहती है, गावान एक सर्वेंट था, इसलिए उसकी मौत से ज्यादा कुछ फर्क नहीं पड़ेगा और फेंगयुआन सिर्फ थर्ड क्लास टैलेंट है तो इससे भी फर्क नहीं पड़ेगा। सबसे जरूरी है कि अपने फैमिली के रेपुटेशन को बनाए रखना। इस मामले को शांत रखने के लिए हम गावान की पूरी फैमिली को भी मार सकते हैं, जिससे पूरे क्लैन में हमारे रूल्स और रेगुलेशन दिखेंगे। ये सुनकर मोचन कहते हैं, तुम अपने इमोशन को साइड में रखे अच्छे तरीके से सोच सकती हो, लेकिन तुम्हारे तरीके में अभी भी कुछ फॉल्ट है। मोयान कहती है, ग्रैंडपा प्लीज मुझे समझाइए कि इसमें क्या गलती है। फिर मोचन उसे बताते हैं कि गावान अपने सुपीरियर के खिलाफ गया, एक सर्वेंट जिसने अपने मास्टर का मरने लायक अपमान किया, वो मो फैमिली का सर्वेंट था, इसलिए हम भी इसके लिए जिम्मेदार हैं। इसलिए तीस स्पिरिचुअल स्टोन के साथ फेंगयुआन के साथ कंपनसेट करो और गावान के लिए उसकी फैमिली को पचास स्पिरिचुअल स्टोन दे के उसे क्लैन से बाहर निकाल दो। और जहां तक तुम्हारी बात रही तो ग्रैंडपा ने तुम्हें सात दिनों के लिए नजरबंद होने की सजा दी है। अब से फेंगयुआन के साथ कभी भी परेशानी मत खड़ी करना। अगले सात दिनों के लिए तुम इस घर में रहकर आराम करो और इसी बीच ये सोचो कि ग्रैंडपा ने इस मामले को इस तरीके से क्यों संभाला। फिर कुछ दिनों बाद का सीन दिखाया जाता है जहाँ पर बारिश हो रही होती है और फेंगयुआन उसे मुस्कुराते हुए देख रहा होता है। फिर फेंगयुआन खाना खाने के लिए जाता है और कहता है, लगता है गो मोचन को मेरी बात अच्छी तरीके से समझ आ गई है। अगर कुछ गलत नहीं होता तो मो फैमिली गावान की मौत का जांच करने के लिए आती। वो मुझे कंपनसेशन भी दे सकते हैं। मो फैमिली की फोर्स स्ट्रांग है, अगर वो मुझे सजा देना चाहते हैं तो मैं इससे बच नहीं पाऊंगा, लेकिन ये करने की मोचन की हिम्मत नहीं होगी। उस डर से अगर वो रूल्स को तोड़ेंगे तो सभी उसके स्टेप्स को फॉलो करेंगे। उनकी मेल ब्लड लाइन में सिर्फ मोबाई है जिसे ये बड़ा रिस्क ले जाएंगे, क्योंकि कोई भी फ्यूचर में इसके ग्रैंड सर को टारगेट कर सकता है। अगर मैं सेकंड क्लास टैलेंट होता तो मैं फैमिली को खतरा महसूस होता और वो अपनी रेपुटेशन के लिए मेरे जैसे टैलेंट को सप्रेस कर सकता है। स्ट्रॉन्ग पर भरोसा किया जा सकता है, लेकिन कमजोरी को भी अपने फायदे के लिए इस्तेमाल किया जा सकता है। हम सब तो प्यादे हैं, लेकिन जैसे ही कोई रूल को समझ लेता है वो मास्टर बन के खेल का पासा पलट सकता है। गुओ क्लैन के मास्टर राजा हैं और बाकी सर्वेंट कुत्ते, इसीलिए क्यूरर हर तरीके से सर्वेंट बनने से बचना चाहती है। यही वजह है कि गावान अपनी यंग मिस को सेटिस्फाई करना चाहता था, चाहे कुछ भी हो। रूल्स के बाद पे फिर से फेंगयुआन को रेंजू की कहानी याद आ जाती है, जहां पर एक छोटी सी लड़की अपने ग्रैंड पा से कहती है कि मुझे रेंजू की कहानी सुनाइए, वरना मैं मदर को बता दूंगी कि आप बैठकर वाइन पी रहे थे। ये सुनकर ग्रैंड पा हंसने लगते हैं और उससे कहते हैं, ठीक है, आजकल मुझे कोई चैन से पीने भी नहीं देता। फिर वो उसके सर पर हाथ रखते हैं और आगे कहते हैं, लेकिन हम पिछली बार कहाँ थे? जिस पर वो छोटी लड़की बताती है कि आप बोल रहे थे कि रंजू ने अपने दिल को होप गु को दे दिया। ग्रैंड पा कहते हैं, हाँ, लेकिन वो आखिर में और भी बूढ़ा हो गया। ना ही वो सब्जियों को चबा पा रहा था, ना ही फल को खा पा रहा था। जीनियस स्ट्रांग तो था, लेकिन वो शिकार नहीं कर सकता था और उसने अपने सभी दांत भी खो दिए। और गुरेंजू से कहता है, ए इंसान, तुम मर नहीं सकते, अगर तुम मर जाओगे तो तुम्हारा दिल भी चला जाएगा और मैं रहने का अपना ठिकाना खो दूंगा। और कौन ही चाहता है कि वो मर जाए, अगर हेवन भी चाहता है कि मैं मर जाऊं तो भी मैं मर नहीं सकता। और हमेशा होप रहती ही है, अगर तुम लॉन्गविटी गु को पा जाते हो तो तुम्हारी लाइफ बढ़ जाएगी। रेंजू कहता है, कहना आसान है और करना मुश्किल। लॉन्गविटी गु कभी एक जगह पर नहीं रहता तो उसका पता लगाना मुश्किल है, और जब ये चलता है तो लाइट की स्पीड से चलता है।
मैं उसे कैसे पकड़ सकता हूँ? होप गु कहता है, इंसान, मैं तुम्हें एक सीक्रेट बताता हूँ। उत्तर में पश्चिम की ओर एक माउंटेन है और माउंटेन में एक गुफा है और उस गुफा के अंदर राउंड और स्क्वायर गु वॉर्म का जोड़ा है। अगर तुमने उस गु को कंट्रोल कर लिया तो तुम इस दुनिया के किसी भी गु को पकड़ सकते हो, लॉन्ग विटी गु को भी। ग्रैंडपा अपनी कहानी को जारी रखते हैं और कहते हैं, बड़ी मुश्किल के बाद आखिरकार रेंजू उस गुफा में पहुंच गया और उस गुफा में बहुत अंधेरा था, वहाँ पर कोई भी अपनी उंगलियों को भी नहीं देख सकता था। वो उन गु को कंट्रोल करने के लिए वहाँ पर अपने रास्ते को भी नहीं खोज सकता था। रेंजू ने उस अंधेरे में अपना चलना जारी रखा, लेकिन कभी कभी वो ऐसी चीजों से टकरा जाता था जिससे उसकी बॉडी से खून निकलने लगता था। आखिर में उसने अपनी बची हुई स्ट्रेंथ का यूज किया और वहीं पर गिर पड़ा। तभी उसे दो आवाजें सुनाई दी जो उससे कहती हैं, हे इंसान, क्या यहाँ पर तुम हमें पकड़ने आए हो? अगर हमें पकड़ने आए हो तो यहाँ से वापस लौट जाओ, भले ही तुम्हारे पास पावर गु हो लेकिन तुम हमें पकड़ नहीं सकते। हे इंसान, तुम यहाँ से वापस चले जाओ, हम तुम्हारे पास कभी नहीं आएंगे। यहाँ तक कि अगर तुम्हारे पास इंटेलेक्ट गु भी हो तो तुम हमें खोज नहीं सकते। रेंजू कहता है, पावर और इंटेलेक्ट गु ने मुझे पहले ही छोड़ दिया है, मैं पहले से ही अपनी जिंदगी के छोर पर खड़ा हूँ, मेरे पास जाने के लिए कोई भी रास्ता नहीं है, लेकिन मैं हार नहीं मानूंगा जब तक थोड़ी सी भी उम्मीद है। आवाज आती है, मैं समझता हूँ इंसान, तुमने पहले ही अपने आप को होप गु के हवाले कर दिया है, इसीलिए तुम हार नहीं मानोगे चाहे हम कुछ भी कहें, जो कि तुम गिव अप नहीं करोगे, इसीलिए हम तुमको एक मौका जरूर देंगे। जब तुम हमारा नाम ले लोगे तब हम अपने आप को तुम्हें यूज करने देंगे। ग्रैंडपा कहते हैं, रेंजो ने कई सारे नाम बोलने शुरू कर दिए, fang day, month, feast, song, earth, हर तरीके के नाम जो वो ले सकते थे वो लेने लगे, लेकिन अंधेरे ने उन्हें जवाब नहीं दिया क्योंकि वो गलत नाम ले रहे थे। इसी तरीके से नाम लेते लेते रेंजो कमजोर और कमजोर होता गया, वो और होल्ड नहीं कर सकता था। आवाज आती है, हे इंसान, अब तुम जल्द ही मरने वाले हो, इसीलिए हम तुम्हें यहाँ से जाने देंगे। इस दुनिया को फिर से देखने के लिए अपनी बची हुई लाइफ का यूज करो, लेकिन तुमने हमें ऑफेंड कर दिया था, इसीलिए सजा के तौर पर तुम्हें अपने होपगु को यहीं पर छोड़ना होगा। यह सुनकर रेंजू चिल्लाने लगता है और कहता है, अगर मैं मर भी जाऊं तो भी मैं अपने होपगु को नहीं छोड़ूंगा। होपगु इस वजह से खुश हो गया और इसका जितना अच्छा हो सका उतना अच्छा जवाब दिया। रेंजू अपनी बॉडी में नई एनर्जी को महसूस कर सकता था, इसीलिए उसने अपना बोलना जारी रखा, लेकिन रेंजू पहले से बूढ़ा हो चुका था। उसने नाम दोहराने शुरू कर दिए जो वो पहले से ही ले चुका था। समय बीतता जा रहा था, लेकिन गु के जोड़े से अभी भी कोई रिस्पॉन्स नहीं आ रहा था। अंत में जब उनके जीवन का सिर्फ एक दिन शेष बचा तो उन्होंने आखिर में एक नाम लिया, रूल्स। आवाज आती है, हे मानो, मैं तुम्हारी दृढ़ता की प्रशंसा करता हूँ, आपने मेरा नाम ले लिया है, इसीलिए मैं आज से आपकी सेवा करूंगा, लेकिन अगर मेरा भाई मेरे साथ रहेगा तो हम इस दुनिया के किसी भी गु को पकड़ने में आपकी मदद कर सकते हैं। उस दूसरे गु की आवाज आती है, तुम मरने वाले हो, तुम्हें अपनी हार मान लेनी चाहिए, इस दुनिया को फिर से देखने के लिए अपने बचे हुए समय का यूज करो। तभी रंजू दूसरा नाम लेता है, रेगुलेशन, जिसके साथ उस गुफा में एक लाइट अपीयर होती है, जिससे उस गुफा में हर कोने कोने में उजाला हो जाता है। और इसी के साथ अपीयर होते हैं रूल्स और रेगुलेशन गु, जो कहते हैं, हम तुम्हारी इस कठोरता की सराहना करते हैं, कोई फर्क नहीं पड़ता कि ये कौन है, जब तक तुम हमारा नाम जानते हो तब तक हम तुम्हारा ऑर्डर मानेंगे, तुम हमें कंट्रोल करने वाले पहले इंसान बनोगे, अपनी इच्छा हमें बताओ। रेंजू कहता है, अगर ऐसी बात है तो मैं तुम्हें पहला आदेश ये दूंगा कि तुम मुझे लैंग्वेटी गु को पकड़ने में मेरी मदद करो। ग्रैंडपा कहते हैं, रूल्स और रेगुलेशन ने उसको लॉन्गविटी गु को पकड़ने में मदद की। रेंजू ने जब लॉन्गविटी गु को पोजेस किया तब वो वापस से बीस साल का हो गया, जिससे वो बहुत खुश था।
ग्रैंडपा उस छोटी लड़की से कहते हैं, ठीक है, आज के लिए इतनी कहानी बहुत है, मेरी प्यारी पोती, चलो हम घर चलते हैं। वो छोटी लड़की कहती है, ग्रैंडपा मुझे बताओ कि बाद में रंजू का क्या हुआ। ग्रैंडपा कहते हैं, चलो घर चलते हैं, जब हमारे पास समय होगा तब हम इस कहानी को खत्म करेंगे। अब टाइम प्रेजेंट में आता है जहाँ पर फेंग युआन कहता है, रूल्स और रेगुलेशन दोनों एक ही हैं, इस सच्चाई पर लोगों की अलग अलग राय है, लेकिन इस कहानी का मॉरल बहुत अच्छा है। इस दुनिया में हर चीज के रूल होते हैं और अगर तुम इस रूल को जान जाते हो तो तुम अंधेरे में सच्चाई को समझ सकते हो। इस अंधेरे में सिर्फ लाइट ही नहीं है, ये इससे भी कई ज्यादा है। ये कुछ ऐसा है जो पावर, विजडम और होप गु को ऑब्सेस नहीं कर सकता है। केवल रेंजू जैसे लोग ही जो अंधेरों को आखिर तक टटोलते हैं, उन्हें ही सिर्फ पाने का मौका मिलेगा। और जब रेंजू ने रूल्स और रेगुलेशन के नाम को जान लिया तो अंधेरा पूरी तरीके से गायब हो गया। ये केवल इसीलिए है क्योंकि मैं रूल्स को जानता हूँ, इसीलिए मैं रूल्स को यूज कर सकता हूँ। और इसी तरीके से कैसे मैंने मो फैमिली को पूरी तरीके से बंद कर दिया। अगर ये 500 साल का पहले मैं होता तो मैं ये कभी भी नहीं कर सकता था। इसीलिए समय में पीछे आने के बाद नॉलेज मेरा सबसे बड़ा खजाना और सीक्रेट बन गया है। और नॉलेज होने का मतलब ये जानना नहीं है कि मेरे फ्यूचर का रास्ता कौन सा है। इस दुनिया से निपटने के लिए मेरे पास 500 साल का एक्सपीरियंस है और जब मैं रूल्स पर महारत हासिल कर लूंगा तब मैं सब कुछ जान सकता हूँ। ठीक उसी तरीके से जैसे रूल्स और रेगुलेशन का नाम जानने के बाद रेंजू इस दुनिया के हर गु को आसानी से पकड़ सकता था। रूल्स और रेगुलेशन के अंदर लाइट और डार्कनेस दोनों है और वो डीमन जो रिबॉर्न हुआ है वो लाइट पाथ पर चलेगा। फिर सीन चेंज होता है और हमें एक कारवां के दिखाया जाता है जो गुओ माउंटेन की तरफ आ रहा होता है और वो मई का महीना था और वो वही कारवां था जिसके बारे में इनोनर बात कर रहा था। और उस कारवां का नाम मर्चेंट कारवां है। हर साल वो अप्रैल के महीने में आता था, लेकिन इस बार वो मई के महीने में आया है, जहां पर वो ओनर अपनी ग्रीन बैम्बू वाइन के स्टॉक को बाहर निकालने के लिए कहता है और अपने सर्वेंट से कहता है कि आज रात हम सारी वाइन को बेच देंगे। और इस कारवां का स्वागत क्लैन एल्डर मुओबो करते हैं और उस कारवां का एक लीडर होता है जिसका नाम जियाफू होता है। क्लैन एल्डर कहते हैं, लॉर्ड जियाफू तो आखिरकार आप आ ही गए, लेकिन इस बार आपको आने में देर क्यों हुई? जिस पर लीडर जियाफू कहते हैं, रास्ता बहुत खतरनाक था इसीलिए आपको इंतजार करना पड़ा। क्लैन एल्डर कहते हैं, ओल्ड जिया, इस साल तुम थोड़ी देर से आए हो, लगता है तुम्हारा रास्ता बहुत कठिन रहा होगा। जियाफू कहते हैं, इस साल चीजें कुछ अच्छी नहीं चल रही थी इसीलिए थोड़ी सी देर हो गई। लगता है मैंने सीनियर को बहुत लंबा इंतजार करवा दिया। क्लैन एल्डर कहते हैं, यही अच्छा है कि तुम यहाँ पर आ गए, मैंने तुम्हारा स्वागत करने के लिए कुछ खाने और वाइन का इंतजाम करवाया है। फिर वो कारवां अपने मार्केट को गो क्लैन में लगाता है, जिससे आसपास के लोग उनकी चीजों को खरीद रहे थे। ये रेयर रेयर और अच्छी अच्छी चीजें हर साल लाते हैं और इसी तरीके से अपनी मार्केट को लगाते हैं। उसी मार्केट में अपना फैंगयुआन घूम रहा होता है जो कहता है, कारवां की टीम हमारे माउंटेन पर सिर्फ तीन दिनों के लिए रुकेगी। इस समय बहुत से लोग ट्रेड कर रहे होंगे, हमेशा आपने अपने आसपास इतने सारे लोग नहीं देखे होंगे। वहीं पर एक आदमी इंटीमेट ग्रास को बेच रहा होता है जो हायर क्वालिटी की होती है और वो सिर्फ दो स्पिरिचुअल स्टोन की होती है। फैंग युआन कहता है, मुझे इस इंटीमेट ग्रास की जरूरत है, अगर इसे गू के खाने में मिला दिया जाए तो गू को खिलाने में लागत कम आती है। फिर वो उस ग्रास को खरीद लेता है और कहता है, लगभग पंद्रह दिनों पहले मैंने गावान को मार डाला था, जिसकी वजह से मुझे तीस स्पिरिचुअल स्टोन भरने पड़े, लेकिन मो फैमिली ने मुझे तीस स्पिरिचुअल स्टोन मुआवजा दिया, जिसकी वजह से मुझे कुछ नहीं खोना पड़ा। इन पिछले कुछ दिनों में मैंने दो बार लूटा है।
इसीलिए मेरे पास 118 स्पिरिचुअल स्टोन है और साथ ही मुझे प्राइमल स्पेस को भरने के लिए मिडिल स्टेज की क्यूआई की जरूरत पड़ती है, जिसके लिए मुझे हर दिन तीन स्पिरिचुअल स्टोन और साथ ही गू को खिलाने के लिए, मेरे रहने के खर्चे के लिए और लगातार मुझे ग्रीन बैम्बू वाइन खरीदनी पड़ती है, जिसकी वजह से अब मेरे पास अट्ठानबे स्पिरिचुअल स्टोन बचे हैं। हालांकि मुझे अभी भी इन इंटीमेट ग्रास की जरूरत है, लेकिन इसके लिए मुझे बाद में आना चाहिए। आखिरकार मेरे पास इससे भी ज्यादा जरूरी काम है। ये कहकर वो एक लक चेंज विच टाइम की जगह पर जाता है, जहाँ पर बहुत सारे स्टोन होते हैं। फैंगजुआन बताता है कि गू अजीब क्रिएचर है जो अलग अलग शेप में आते हैं और उन्हें खिलाने के लिए एक स्पेशल टाइप का फूड चाहिए। अगर वो खाना नहीं खाते हैं तो वो बस थोड़े समय के लिए जिंदा रह सकते हैं। इसके अलावा वो खुद को भी सील कर सकते हैं। बहुत सारे हाइबरनेटिंग गू अपने चारों तरफ एक चट्टान से परत चढ़ा लेते हैं, लेकिन ऐसा बहुत रेयर होता है। वो तभी ऐसा करते हैं जब वो अपने आप को सस्टेन नहीं कर सकते, वरना फ्लावर वाइन मॉन्क के बाकी के गु मरे नहीं होते। और ये जगह रॉक गैम्बलिंग डेन है। आप अपनी किस्मत के साथ यहाँ पर गैम्बलिंग कर सकते हैं। अगर इस रॉक के अंदर कोई भी जिंदा गु मिल जाता है तो उनकी किस्मत खुल जाती है और वो कई तरीके से आगे बढ़ सकते हैं। ये लोगों की लाइफ का टर्निंग पॉइंट हो सकता है, जो कि इस रॉक के अंदर एक जिंदा गु को ढूंढना बहुत मुश्किल है, इसीलिए ये गैम्बलिंग है। आधे से ज्यादा गु मरे हुए होते हैं जिनकी कोई भी कीमत नहीं है। अगर मुझे ठीक तरीके से याद है तो मेरी पिछले लाइफ में यहाँ पर एक गु मास्टर आया था जिसने एक रॉक में मडस्किन टोडा गु को पाया था जो 500 स्पिरिचुअल स्टोन के बराबर था। ये आज रात ही हुआ था, लेकिन इस बार मैं उसकी किस्मत को चुराने वाला हूँ। तभी पीछे से आवाज आती है, जेंटलमैन, आप किस तरीके के स्टोन के साथ गैम्बलिंग करना चाहते हैं? दिखाया जाता है कि वो एक लड़की होती है जो उस जगह पर काम करती है। वो फैंगयुआन को उस जगह के बारे में डिटेल में बताती है और उससे कहती है, लेफ्ट साइड वाले काउंटर में दस स्पिरिचुअल स्टोन वाले पत्थर हैं, लेकिन अगर आप पहली बार गैम्बलिंग कर रहे हो तो शायद आप राइट साइड वाले काउंटर को चूज करो, क्योंकि वहाँ का पत्थर पांच स्पिरिचुअल स्टोन का है। लेकिन आप कुछ ज्यादा ही एक्साइटेड हैं तो आप अपने हिसाब से काउंटर को आजमा सकते हैं। और ये हायर और एंड काउंटर है जिसमें से हर एक की कीमत बीस स्पिरिचुअल स्टोन है। ये सुनकर फैंगयुआन सोचने लगता है कि वो कौन सा काउंटर था जिसमें लिकर वॉर्म निकला था। फैंगयुआन कहता है, पाँच सौ साल पहले की बात है, इसलिए मुझे अच्छे तरीके से याद नहीं है। एक लड़के ने पर्पल और गोल्डन कलर वाले पत्थर को खरीदा था, शायद जिसकी कीमत दस स्पिरिचुअल स्टोन थी। उसने उस पत्थर को उसी जगह पर खोला और उसमें मड स्टिक टोडा गु निकला। बाद में किसी ने उसे खरीद लिया जिससे उसे बहुत सारे स्पिरिचुअल स्टोन मिले। लेकिन यहाँ पर बीस से ज्यादा पत्थर हैं, लेकिन मैं उनमें से ज्यादा से ज्यादा नौ को खरीद सकता हूँ। लेकिन अगर मैं अपने खर्चे को हटा दूँ तो मैं छह खरीद सकता हूँ। फिर वो एक एक करके उन सभी पत्थरों को देखने लगता है ताकि वो उनमें से पत्थरों को छांट कर उसे खरीद सके। कोई पत्थर छोटा होता है, कोई पत्थर बड़ा होता है, किसी पत्थर का थोड़ा सा कलर अलग होता है। साथ ही फैंगजुआन बताता है कि वो अपनी पिछली लाइफ में एक कारवां के साथ पार्टिसिपेट किया था जिसमें वो एक गैम्बलिंग डेन में काम करता था। फिर वो उसके बाद एक मीडियम साइज के कसिनो को मैनेज करने लगा जिसमें उसने कई सारे स्कैम गैम्बलर्स को स्कैम किया, इसीलिए मुझे पता है कि ये गैम्बलिंग डेन कैसे काम करते हैं। इनमें से हर दस में से नौ में कुछ नहीं निकलता है और अगर किसी पत्थर में गु निकल भी आया तो वो मरा हुआ होता है। अगर मेरे पास 500 साल का एक्सपीरियंस भी है तब भी मुश्किल होगा कि मैं उन पत्थरों को ढूंढ पाऊँ जिनमें गु है, क्योंकि अगर गु अपने आप को सील कर लेते हैं तो उन्हें किसी भी तरीके से पता नहीं लगाया जा सकता, वरना सभी डेन पहले ही बंद हो जाते। और अगर इनको ढूंढने के लिए कोई टेक्निक है भी तो वो सीक्रेट टेक्निक होगी जो इनहेरिटेंस में दी जाती होगी। और फिर फेंगयुआन उनमें से छह पत्थर को चूज कर लेता है, जिसके बाद वो उस लड़की से कहता है कि मैं इन पत्थरों को खरीदूंगा। ये सुनकर वो लड़की हैरान हो जाती है कि फेंगयुआन छह स्पिरिचुअल स्टोन को खरीदेगा। वो लड़की फेंगयुआन से कहती है कि आपके टोटल साठ स्पिरिचुअल स्टोन हुए हैं। साथ ही वो अपने मन में कहती है कि ये यंग मास्टर कहाँ से आया है, उसके कपड़ों को देखकर लग रहा है कि वो एक नॉर्मल डिसाइबल है। मैंने नहीं सोचा था कि ये इतना ज्यादा खर्च करने वाला है, वो शायद किसी अमीर फैमिली का सक्सेसर है। अगर मैं उसके साथ जुड़ जाती हूँ तो मुझे यहाँ पर और काम नहीं करना होगा और फिर से सफर नहीं करना पड़ेगा। फिर वो लड़की फेंगयुआन से कहती है, यंग मास्टर क्या आप इन पत्थरों को यहीं पर खोलना चाहते हैं? मैं इन पत्थरों को आपके लिए फ्री में खोल सकती हूँ। ये सुनकर फेंगयुआन मुस्कुराता है और उससे कहता है, कोई जरूरत नहीं है, पर्पल और गोल्डन मेरा लकी कलर है और मैं ये पहली बार गैम्बलिंग कर रहा हूँ, इसलिए ये मेरे लिए ज्यादा मीनिंगफुल है। मैं इन पत्थरों को खुद खोलूंगा। ये सुनकर वहाँ खड़े लोग कहते हैं, क्या वो पागल हो चुका है जो लकी कलर समझ के उन्हें खोलना चाहता है? अगर उन्हें ढंग से न खोला जाए तो अंदर के गु मर भी सकते हैं और वो उसे खुद खोलेगा तो क्या हुआ, उसके पास पैसा है तो वो सिर्फ अपने पेरेंट्स की गड़ी हुई कमाई को बर्बाद कर रहा है। तभी फेंगयुआन उन पत्थरों को अपने प्राइमल एसेंस का यूज करके खोलने लगता है, जिसे देखकर वो लड़की खुश हो जाती है और कहती है, यंग मास्टर आप बहुत अच्छा कर रहे हैं। देखने वाले कहते हैं, मुझे तो लगा था कि ये यंग मास्टर किसी काम का नहीं है, लेकिन इसके पास भी कुछ अच्छे ही स्किल्स हैं। एक पत्थर को तभी खोल सकते हैं जब अपने गु के साथ दो तीन साल तक फेमिलियर हो जाएं, लेकिन फिर भी पत्थर को खोलना मुश्किल हो जाता है। और वहीं पर कुछ गुओ क्लैन के लोग होते हैं जो फेंगयुआन को मूनलाइट गु का यूज करते हुए देख कर कहते हैं, देखो वो तो हमारे क्लैन के मूनलाइट गु को यूज कर रहा है, इसका मतलब वो हमें से एक है। अब वो बच्चा मुझे इतना भी बुरा नहीं लग रहा, लेकिन उस पत्थर को खोलने पर कुछ भी नहीं निकलता है, जिसे देखकर वो लड़की कहती है, यंग मास्टर अभी भी आपके पास बहुत पत्थर हैं। फिर इसी तरीके से करके फेंगयुआन एक के बाद एक पत्थर खोले जा रहा होता है, लेकिन उनके अंदर कुछ भी नहीं निकलता है, जिसे देखकर वो सभी उसका मजाक उड़ाने लगते हैं और कहते हैं, अब हमें देखना बंद कर देना चाहिए, अगर उसने गलती से किसी गु को मार दिया तो मैं यहीं पर हंसते हंसते मर जाऊंगा। ये देखकर वो लड़की उनके ऊपर चिल्लाती है और उनसे कहती है, तुम लोग बहुत अनोइंग हो, इन यंग मास्टर को परेशान करना बंद कर दो और खुद के पत्थरों को खोलो। और इसी तरीके से उनमें बहस चले जा रही होती है। दूसरी तरफ फेंगयुआन उन पत्थरों को खोल रहा होता है, तभी फेंगयुआन को उस पत्थर के अंदर कुछ महसूस होता है। ये देखकर वो सभी हैरान हो जाते हैं। वो लड़की कहती है, यंग मास्टर थोड़ा सावधान हो जाइए, ज्यादा हलचल मत करना, हाइबरनेटिंग गु बहुत नाजुक होते हैं, अगर आपने बहुत ज्यादा पावर का यूज किया तो वो मर भी सकते हैं। सबकी नजरें उस पर हुई होती हैं, लेकिन उस पत्थर के अंदर एक और पत्थर निकल आता है, जिससे वो सभी फिर से फेंगयुआन का मजाक उड़ाने लगते हैं। वो लड़की कहती है, यंग मास्टर आप उन दो बेवकूफों पर ध्यान मत दीजिए, ये आपका पहली बार है, लेकिन फिर भी आपने एक पत्थर के अंदर दूसरा पत्थर निकाल दिया, काफी लोग तो ये भी नहीं कर पाते। लेकिन जब फेंगयुआन दूसरे पत्थर को उठाता है, वो सभी कहते हैं, ये कैसे हो सकता है? मुझे ये मत कहना कि उसमें एक लिकर वॉर्म है। लेकिन फेंगयुआन उसे देखकर मुस्कुरा रहा होता है। तभी फेंगयुआन के पीछे एक आदमी आ जाता है जो उससे कहता है, लड़के रुको, मैं जिया जेंसन उस पत्थर को खरीदने वाला हूँ। जिसे देखकर सभी ग्रीडिंग करते हैं। जिसे देखकर सभी उसे ग्रेडिंग करने लगते हैं और वो सेकंड यंग मास्टर जिनसेंग होता है। साथ ही वो कारवा लीडर का सौतेला भाई होता है। देखने वाले कहते हैं कि ये इस जगह का इंचार्ज है, लेकिन उसका इंटरफेयर करना और रूल्स को तोड़ना क्या अच्छा है। और साथ ही वो एक रैंक वन का गु मास्टर होता है। जिनसन कहता है, लिटिल ब्रदर, मैं इस स्टोर का शॉपकीपर हूँ। इतनी कम उम्र में गैम्बलिंग खेलने के लिए बाहर आना क्या तुम्हें डर नहीं लगता है? और क्या तुम्हारी फैमिली इसके लिए तुम्हें डांटेगी नहीं? मैं आज अच्छे मूड में हूँ, इसीलिए मैं नहीं चाहता हूँ कि तुम आज अपना सारा पैसा खो दो। इसके बारे में क्या ख्याल है कि तुम्हारे हाथ में जो पत्थर है मैं उसके लिए तुम्हें चालीस स्पिरिचुअल स्टोन दे दूं? क्या तुम्हें ये पता है कि गैम्बलिंग करते समय दस में से नौ बार तुम हार जाते हो? फेंग युआन कहता है, चालीस स्पिरिचुअल स्टोन, ऐसा लगता है कि तुम इस पत्थर को बेचने के लिए मुझ पर दबाव बना रहे हो। तुम गैम्बलिंग डेन का रूल तोड़ रहे हो, लेकिन सबसे जरूरी चीज ये तुम किंगवाई माउंटेन पर कर रहे हो। तुम मुझे धमकाना चाहते हो, वो भी उन लोगों के सामने जिनके नाम के आगे गुओ लगा है। ये कहकर फेंग युआन सभी का ध्यान अपनी तरफ खींच लेता है, जिससे सभी लोग शॉपकीपर को गुस्से से देखने लगते हैं और उससे कहते हैं, क्या चल रहा है यहाँ पर? जिससे वो शॉपकीपर डर जाता है और कहता है, यंग ब्रदर, तुम गलत सोच रहे हो, मैं ऐसा क्यों करूंगा? मुझे अभी भी अपने स्टोर को ओपन करना है। ये पत्थर मुझे इंटरेस्टिंग लग रहा था, इसलिए मैंने सोचा कि मैं इसे खरीद लूं, लेकिन आप नहीं बेचना चाहते हैं तो ठीक है, बाद में मुझे इसके लिए दोष मत देना। फिर फेंगयुआन अपने पत्थर को खोलता है जिसमें एक मेढक होता है और वही मडिस्टिक टोड़ा होता है, जिसे देखकर वो सभी हैरान और वो शॉपकीपर गुस्सा होता है। देखने वाले कहते हैं, उस लड़के की किस्मत तो चमक गई, उसमें तो सच में एक गोल निकला है। जिस पर दूसरा कहता है, इतनी जल्दी खुशी मत मनाओ, हमें अभी भी नहीं पता है कि वो जिंदा है या फिर मरा। फिर फेंगयुआन उसे अपनी पावर देकर हाइपरनेशन से बाहर निकालता है और सबकी नजरें उस पर ही होती हैं कि वो जिंदा है या फिर मरा। तभी वो टोडा अपनी आंखें खोलकर आवाज निकालता है। ये देखकर वो सभी लोग चिल्लाने लगते हैं और कहते हैं, ये गू तो जिंदा है, क्यों? उसने तो सिर्फ आंखें बंद करके उस पत्थर को चुना था, लेकिन उस पत्थर में उसे एक जिंदा गू मिला, मैं इतना लकी क्यों नहीं हूँ? जिस पर दूसरा कहता है, लेकिन मैं उस पत्थर को चूज करने वाला था। वहीं जिनसन गुस्से में होता है और अपने मन में कहता है, ये तो एक मडिस्टिक टोडा है जो रैंक टू का है, मैंने अपना प्रॉफिट खो दिया, शायद ये एक डिसाइबल है, इसका दस बीस स्पिरिचुअल स्टोन में क्या होता, अगर मैंने उसे सौ स्पिरिचुअल स्टोन दिए होते तो वो पक्का उस पत्थर को मुझे दे देता। तभी वो मुस्कुराता है और आगे कहता है, भले ही उसे एक मडिस्टिक टोडा मिल गया हो, लेकिन अभी भी मैं उसके साथ सौदेबाजी कर सकता हूँ, उसे इसके बारे में कुछ भी नहीं पता होगा, मैं अभी भी इसे सस्ते में खरीद सकता हूँ। लेकिन तभी फेंगयुआन उस मडिस्टिक टोडा के बारे में सारी जानकारी देने लगता है और कहता है, ये मडिस्टिक टोडा रैंक टू का गू है और इसे खाने में पीली मिट्टी चाहिए होती है, इसका नाम नेसेसरी गू है जो ट्रेजर को रिफाइन करने में मदद करता है। मार्केट वैल्यू इसकी 500 स्पिरिचुअल स्टोन है। जिनसन, क्या तुम इसे खरीदना चाहते हो?
इस चीज से वो और भी हैरान हो जाता है कि फेंगयुआन को उसके बारे में सब कुछ पता है। फिर फेंगयुआन वहाँ से जाने लगता है और कहता है, अगर तुम इसे नहीं खरीदना चाहते हो तो अच्छा है, मुझे यकीनन इसके खरीदार मिल जाएंगे जो इसे खरीदना चाहते हैं। जिनसन कहता है, रुकिए, मैं इसे खरीदना चाहता हूँ, लेकिन इसकी कीमत क्या आप इसे थोड़ा सा सस्ता नहीं कर सकते? फेंगयुआन को जाते देखकर जिनसन हड़बड़ी में कहता है, ठीक है, मैं उसे खरीदूंगा। वहीं दूसरी तरफ दो लोग आपस में बात कर रहे होते हैं जो कहते हैं, मैंने सुना है कि जिनसन के जासूस इस कसीनो में रहते हैं, जिसके भी पत्थर में गू निकलने वाला है वो जासूस जबरदस्ती उनको पैसे देकर उस गू को खरीदने की कोशिश करते हैं, लेकिन मुझे लगता है कि इस बार उससे मौत नाराज है। लेकिन फेंगयुआन उस कसीनो से बाहर जाने लगता है। तभी वो लड़की कहती है, यंग मास्टर अभी भी एक पत्थर बचा है, क्या आप उसे खोलना नहीं चाहते? लेकिन फेंगयुआन बिना कुछ बोले उस कसीनो से बाहर निकल जाता है, जिससे वो लड़की मुंह फुला लेती है। फिर फेंगयुआन इनमें आ जाता है जो उस आखिरी पत्थर को खोल रहा होता है और कहता है, अच्छा हुआ मेरे पास मिडिल स्टेज की क्यों आई है, वरना मैं उन पांच पत्थरों को खोल नहीं पाता, लेकिन अब मेरे पास 500 स्पिरिचुअल स्टोन है, इसीलिए अब मुझे चिंता नहीं करनी चाहिए। मडिस्टिक टोडा रैंक टू का गू था, लेकिन मेरे पास कोई प्लान नहीं था उसकी कल्टीवेशन करने का। सबसे पहले तो ये किंगमू माउंटेन पूरी ग्रीन सॉइल यानी हरी मिट्टी से भरा है और इसका खाना तो पीली मिट्टी है जिसे ढूंढना बहुत मुश्किल है। दूसरी बात, एक साथ तीन गू को भी संभालना मुश्किल है और साथ ही मेरी कल्टीवेशन भी लो है जिससे लोग मुझे आसानी से टारगेट कर सकते हैं। अगर मैं क्यूंगमी माउंटेन पर नहीं रहता तो पक्का कोई ना कोई मुझे मारने और लूटने के लिए जरूर आता। फिर फेंगयुआन उस पत्थर को खोलता है जिसमें कुछ भी नहीं निकलता है। फेंगयुआन मुस्कुराने लगता है और कहता है, मुझे पता था कि इसमें कुछ नहीं होगा, लेकिन फिर भी मैं चाहता था कि इसमें कुछ निकले। फिर वो ट्रेजर के बारे में सोचने लगता है जिससे वो पैसा कमाने के साथ कल्टीवेशन भी कर सकता था। फेंगयुआन कहता है, ऐसा लगता है कि क्यूंगमी माउंटेन पर कोई भी ट्रेजर नहीं बचा है, लेकिन पास ही में एक व्हाइट बोन माउंटेन है जहां पर रैंक फोर राइटेस्ट पाथ गुमास्टर की इनहेरिटेंस है, लेकिन वहां के ऑब्स्टिकल को पार करने के लिए एक साथ दो लोगों की जरूरत है और फिलहाल के लिए मेरे पास तो ऐसा कोई भी नहीं है जिसके ऊपर मैं विश्वास कर सकूं। फिर फेंगयुआन को उस प्रोजेक्शन गू के बारे में याद आता है। फेंगयुआन कहता है, फ्लावर वाइन मॉन्क ने अपने पीछे प्रोजेक्शन गू को छोड़ दिया था, अब समय आ गया है कि मैं उसका यूज करूं। इस प्रोजेक्शन गू को देखकर पूरा विलेज अपना मॉरल यानी मनोबल को खो देगा और मुझे यकीन है आसपास के दो माउंटेन इसमें पक्का इंटरेस्टेड होंगे। और इसी के साथ ये एपिसोड यहीं पर समाप्त हो जाता है।